हेलो नमस्ते, मेरा नाम प्रशांत है। सबसे पहले बहुत बहुत धन्यवाद चैनल पाने के लिए। और आज हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, Environmental Law. देखो Environmental Law में हम लोग आज अपना एक नया टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं। हम लोग इसमें पढ़ेंगे water prevention and control of pollution act 1974। देखो हम लोग शॉर्ट कट में या आप बोल सकते हो बोलचाल की भाषा में हम लोग इसको, अ, वाटर Act भी बोलते हैं। तो हम लोग वाटर Act में क्या-क्या पढ़ेंगे, तो यहाँ पे एक तरह से आपका कंटेंट है, आप इसको देखो हम लोग पढ़ने वाले क्या-क्या हैं। तो सबसे पहले हम लोग वाटर Act का इंट्रोडक्शन करेंगे। देखो इंट्रोडक्शन किसी भी Act का ना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। पूरा बेयर Act हम लोग पढ़ेंगे वाटर Act का। देखो वाटर Act का पूरा बेयर Act पढ़ने से पहले मैं आपको एक दो बातें बताना चाहता हूँ। सबसे पहले इस वीडियो के नीचे मैंने टाइम स्टैम्प और चैप्टर करके दिया हुआ है, तो आप उसको डायरेक्ट जो भी टॉपिक्स, जैसे मान लो कि आपको पढ़ना है ना सीपीसीबी, मतलब क्या हो गया, central pollution control board, direct आपको ये पढ़ना है, आप टाइम स्टैम्प पे जाओ देख लो, तो टाइम स्टैम्प रहेगा। और थोड़ा मैं धीरे पढ़ाता हूँ तो आप स्पीड बढ़ा सकते हो, है ना, और पिक्सल भी थोड़ा बढ़ा लो तो देखने में अच्छा रहेगा, पढ़ने में मन लगेगा। खैर देखो वाटर Act का इंट्रोडक्शन पढ़ेंगे, उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे वाटर Act का ऑब्जेक्टिव, उसके बाद थोड़ा सा हम लोग दो चार पाँच, अ, एक दो मिनट में हम लोग ये पढ़ लेंगे कि आखिर यूनियन टेरिटरीज के लिए, आप तो यहाँ पर देख रहे हो एसपीवीसी मतलब स्टेट Pollution कंट्रोल बोर्ड और सेंट्रल Pollution कंट्रोल बोर्ड, मतलब ये पूरे इंडिया के लिए होता होगा, ये स्टेट के लिए होता होगा, ये तो समझ में आ गया। तो यूनियन टेरिटरी के लिए कौन सा बोर्ड होता होगा, तो ये पढ़ेंगे क्या होता है कि नहीं। उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे बोर्ड मेंबर्स का टर्म्स एंड कंडीशन, सर्विस जो देते हैं ये लोग उसका टर्म्स एंड कंडीशन, फिर थोड़ा सा मीटिंग, ये सब दो मिनट में हो जाएगा। ये आपको दिख रहा है यहाँ पे चार टॉपिक, लेकिन ये दो मिनट में हो जाएगा। बोर्ड मेंबर का डिस्क्वालिफिकेशन ये पढ़ लेंगे। उसके बाद हम लोग चलेंगे अपने बेयर Act में, कुछ डेफिनेशंस देखेंगे। डेफिनेशंस पढ़ने के बाद फिर हम लोग ये तीन बोर्ड पढ़ने वाले हैं। हम लोग तीन बोर्ड पढ़ेंगे, central pollution control board, state pollution control board and last में पढ़ेंगे ज्वाइंट बोर्ड। उसके बाद लास्ट में हम लोग पढ़ेंगे प्रिवेंशन एंड कंट्रोल और लास्ट में पढ़ेंगे कुछ पनिशमेंट पढ़ेंगे। देखो इस बेयर Act को जब आप खोलोगे, water prevention and control of pollution act को, तो सवाल है कि सर एलएलबी की एग्जाम में या फिर कोई कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो या फिर नेट जेआरएफ जो भी प्रिपरेशन कर रहे हो, क्वेश्चंस जनरली आता कहाँ से है? तो यहाँ पे टोटल मैंने सेवन क्वेश्चन आपके लिए, अ, एट क्वेश्चंस ऑलमोस्ट यहाँ पे मैंने पुट किया है। आप इसको घर जाके प्रैक्टिस जरूर करना, मतलब आप जब, अ, पढ़े लोग हैं ना ये इस वीडियो के बाद इसको प्रैक्टिस करना आंसर राइटिंग का।
देखो यहाँ पे मैं ये सारे क्वेश्चंस को कवर कर दूंगा वैसे, लेकिन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इधर से ही आएगा। अब सबसे पहले क्या पूछा जा सकता है आपसे, salient features of the water prevention and control act, मतलब वाटर एक्ट का क्या साइलेंट फीचर्स है, ये एग्जामिनेशंस में क्वेश्चन आता है। फिर कभी-कभी आपसे ये पूछा जा सकता है ऑब्जेक्टिव क्या है वाटर एक्ट का, है ना। उसके बाद फिर आपसे ये पूछा जा सकता है, ये जो दो तीन बोर्ड आप पढ़े ना, स्टेट, सेंट्रल और कभी-कभी ज्वाइंट बोर्ड भी आता है कभी-कभी। अब ये जो दो आप बोर्ड पढ़े थे, यहां पर देखो, इस बोर्ड का कॉन्स्टिट्यूशन, इस बोर्ड का फंक्शंस, मतलब ये बोर्ड कैसे बना, उसके बाद फंक्शंस और पावर, उसके बाद स्टेट का आपको फंक्शंस, पावर और ये बना बनता कैसे, ये पूछा जाएगा। फिर ये कभी-कभी ये देखो जनरली क्वेश्चंस यहां से और यहां से आएगा, ज्वाइंट बोर्ड से कम क्वेश्चंस आता है, लेकिन यदि आ गया तो क्या क्वेश्चंस आ जाएगा, पावर एंड फंक्शंस, कंपोजिशन और कैसे बना ये, बस ये। उसके बाद कुछ आपसे यहां से क्वेश्चंस क्या पूछा जा सकता है, आपसे क्वेश्चंस पूछ, अरे पिन, तो ठीक है, हम लोग बोर्ड पढ़ लिए, बोर्ड, अ, पढ़ तो नहीं लिए, मतलब क्वेश्चंस क्या क्या आएगा, तो जो भी बोर्ड पढ़ेंगे उसका पावर एंड फंक्शंस क्वेश्चन आ सकता है, है ना, power and functions of central water pollution control board, इस तरह से आ सकता है। या फिर आपसे ये पूछा जा सकता है constitution and composition of state pollution control board, इस तरह से क्वेश्चंस पूछा जा सकता है। और आपसे एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है what are the penalty, uh, penal, मतलब बेसिकली पीनल प्रोविजंस आपसे पूछा जा सकता है, है ना। पेनल्टी क्या आपको क्या क्या प्रोविजन है prevention and control of water pollution act में 1974 में क्या क्या पनिशमेंट का प्रोविजन है, ये पूछा जा सकता है। तो ये कुल मिला के क्वेश्चंस होता है। और एक क्वेश्चन आपसे कभी-कभी ये भी पूछ लिया जाता है, define water pollution and what are the sources of water pollution. इसके लिए ऑलरेडी चैनल पे एक वीडियोस अवेलेबल है water pollution करके, आप उसको जाके देखो तो आपको कॉजेस और इफेक्ट बहुत डिटेल में पता चल जाएगा। तो ये कुछ बेयर एक्ट का इंट्रोडक्शन था कि क्वेश्चंस कहाँ कहाँ से आता है। अब हम लोग चलते हैं water and prevention control act को पढ़ेंगे। सबसे पहले आप एक चीज बताओ मेरे को, कोई भी जो एक्ट बनता है क्यों बनता है? जैसे यहां पे एक एक्ट है water prevention and control pollution act 1974, तो इसमें हम लोगों को दो तीन चीजें यहाँ पे तो इधर ही मिल रहा है, लेकिन मेरा क्वेश्चन ये है, कोई भी एक्ट और लॉ जो बनता है आखिर क्यों बनाया जाता है? तो देखो, प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए कोई भी एक्ट या लॉज बनाया जाता है। यदि हमारे सोसाइटी में किसी भी तरह का प्रॉब्लम है तो प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए कानून बनाया जाता है। जैसे मान लो कि रोड पे बहुत ज्यादा एक्सीडेंट हो रहा है, तो हम लोग क्या कानून बना दिए, मोटर व्हीकल Act. तो मोटर व्हीकल Act कानून ला करके हम लोग क्या, क्यों लाए वो कानून को? ताकि एक्सीडेंट हमारे रोड पे कम हो सके। इसी तरह से हमारा वाटर भी बहुत ज़्यादा पोल्यूट हो गया था। जैसे मान लो ये 1974 है, इससे पहले कोई भी Environmental Laws नहीं था, इन्वायरमेंट को बचाने के लिए कोई भी लॉज नहीं था। लेकिन 1974 में हमारे गवर्नमेंट को लगा कि भाई इन्वायरमेंट बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है और इसको प्रिवेंट करने के लिए, वाटर को प्रिवेंट करने के लिए, पोल्यूशन, water pollution को कंट्रोल करने के लिए कुछ तो करना पड़ेगा, है ना। तो देखो प्रॉब्लम क्या है अपने पास यहाँ पे, वाटर पोल्यूट हो चुका है, पोल्यूशन ये हमारा वाटर पोल्यूट हो चुका है। अब इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना है तो उसके लिए हम एक नया कानून बना दिए, water prevention and control of pollution act. अब इस Act से हम लोग क्या करेंगे, water pollution को कम करने की कोशिश करेंगे, कंट्रोल करने की कोशिश करेंगे और वाटर को पोल्यूट होने से प्रिवेंशन करेंगे। देखो नाम में ही बहुत कुछ है, यहाँ पे नाम पे ही क्लियर है, नाम से ही क्लियर है ये वाटर Act, है ना। I hope यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। देखो ये Act यहाँ पे थोड़ा सा इंट्रोडक्शन है कि वाटर बहुत इसेंशियल है, ये सब क्या बताना है ना। वाटर ये तो मैंने थोड़ा दे दिया, जब आप पढ़ोगे तो आप जब इंट्रोडक्शन लिखोगे ना water and prevention control act का आंसर राइटिंग में, तो ये सब चीज़ें आपको हेल्प करेगी, इसलिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा लिख दिया। वाटर बहुत इसेंशियल होता है ह्यूमन के सर्वाइवल के लिए और लिविंग क्रिएचर के लिए बेसिकली। और आप जानते हो ना, सेवेंटी परसेंट अर्थ सरफेस पे क्या है, वाटर है, जिसमें कि नाइन्टी सेवन परसेंट सी वाटर है और रेस्ट थोड़ा बहुत फ्रेश वाटर है। उसके बाद आप जानते हो कि, अ, इस केस में supreme court Atmalingam Reddy versus union of India में 2008 का केस था, इसमें सुप्रीम कोर्ट बोल देती है right to have access safe drinking water, ये हमारा part of right to life है ना, राइट टू लाइफ और अब ह्यूमन राइट का ये पार्ट है, ठीक है। इस केस में सुप्रीम कोर्ट बोल देती है हम लोगों को, अ, अधिकार है किस चीज़ का भाई, सेफ वाटर एसेस करने का, और किसके तहत, आर्टिकल 21 ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। तो बेसिकली आप ये ध्यान रखना, आर्टिकल 21 के अंडर में, आर्टिकल 21 के अंडर में फंडामेंटल राइट्स हम लोग को गारंटीड कर दिया जाता है कि वाटर, वाटर एक तरह का फंडामेंटल राइट्स है हमारा। चलो थोड़ा सा हम लोग देखते हैं, वाटर जो है ये स्टेट सब्जेक्ट है। अब स्टेट सब्जेक्ट कुछ लोगों को समझ में नहीं आ रहा हो तो मैं उनके लिए बस कह रहा हूँ, तो मैक्सिमम लोगों को समझ में आ रहा होगा। आपको पता होगा तीन चार लिस्ट होता है ना, union list, state list, concurrent list, एक होता है रेसिडुअरी लिस्ट।
तो स्टेट लिस्ट में जो सब्जेक्ट होता है उसको हम लोग बोलते हैं स्टेट सब्जेक्ट। यूनियन लिस्ट में जो सब्जेक्ट होता है हम लोग उसको बोलते हैं यूनियन सब्जेक्ट। यूनियन लिस्ट में जो सब्जेक्ट यूनियन सब्जेक्ट, जिसपे सेंट्रल गवर्नमेंट को पावर होता है कानून बनाने का। और स्टेट लिस्ट में जो सब्जेक्ट होता है, जनरली स्टेट लिस्ट में जो सब्जेक्ट होता है उसमें स्टेट गवर्नमेंट को पावर होता है लॉज बनाने का। लेकिन आप देखोगे जब वाटर, ये पानी, वाटर जब स्टेट सब्जेक्ट है उस पर सेंट्रल गवर्नमेंट कैसे कानून बना रहा है? ये जो water prevention and control act है ना, ये सेंट्रल गवर्नमेंट का कानून है। तो सवाल ये है सर कि जै आप बोल रहे हो कि वाटर स्टेट सब्जेक्ट है, स्टेट सब्जेक्ट है, लेकिन पार्लियामेंट कैसे लॉज बना रहा है? तो पार्लियामेंट लॉज बना रहा है ये दो आर्टिकल की वजह से। आर्टिकल 249, यहाँ पे देखो आर्टिकल 249 एंड 252, ये दो आर्टिकल की वजह से, अ, इन दोनों आर्टिकल, ये दोनों आर्टिकल्स जो है ना हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में जो ये दो 249 और 252 आर्टिकल्स है, ये एम्पावर करता है, ये पावर करता है पार्लियामेंट को कि आप स्टेट लिस्ट में जो सब्जेक्ट है, नेशनल इंटरेस्ट वाला, नेशनल इंपॉर्टेंस वाला यदि कोई सब्जेक्ट है इस स्टेट लिस्ट में, तो आप उस पे कानून बना सकते हो। ये दो आर्टिकल्स जनरली यही बोलता है कि आपको, लेकिन इसके लिए क्या करना पड़ेगा, राज्यसभा में रेजोल्यूशन पास करना पड़ेगा, उसको टू थर्ड मेजोरिटी से पास करना पड़ेगा। और पार्लियामेंट के पास इस पावर है, यदि दो या दो से ज्यादा स्टेट का कंसेंट है तो उस केस में आप उस स्टेट्स के लिए लेजिस्लेशन बना सकते हो। और ये जो 1974 में, 1974 में जो वाटर एक्ट आया, ये सबसे पहला अटेम्प्ट था हमारे देश में इन्वायरमेंटल इश्यूज पे कानून बनाया गया यहाँ से, और ये पहला अटेम्प्ट था। यहाँ भी देखो, यहाँ पे देखो 1974 में वाटर एक्ट आया, 1980 में फॉरेस्ट एक्ट और 1981 में एयर एक्ट और इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट 1986 में। तो ये जो आप देख रहे हो ना यहाँ पे, इससे पहले कोई भी हमारे देश में इन्वायरमेंटल इश्यूज को डील करने के लिए कोई एक्ट नहीं था। तो ये पहला एक्ट है, ये जो वाटर एक्ट आप पढ़ रहे हो ना 1974 का, ये पहला एक्ट है। और ये एक्ट दो बार अभी तक अमेंड हो चुका है। एक हुआ था 1978 में, जैसे 1974 में ये आया, उसके जस्ट 4 साल बाद 1978 में, उसके बाद 1988 में, ठीक है, दो बार इसमें अमेंड हो चुका है। I hope यहाँ तक कुछ बेसिक्स चीज आपको समझ में आया होगा कि वाटर राइट टू लाइफ के तहत। अब देखो यहाँ पे है ना ऑब्जेक्टिव ऑफ एक्ट, इस ऑब्जेक्टिव को मैं थोड़ी देर में आपको बताने वाला हूँ, ठीक है, वहां पे मैं बताऊंगा आपको। देखो ये बेयर एक्ट है, आप देख रहे होगे आपके, आपके पास बेयर एक्ट नहीं है तो आप डाउनलोड कर लेना इंटरनेट से, आपको मिल जाएगा। बुक्स खरीदने की कोई ऐसी ज़रूरत नहीं है, जो मैं नोट्स दूंगा ना आप उससे काम चला सकते हो, ठीक है। यहाँ पे देखो पूरा सारा इस किधर गया पेन? ये वाटर एक्ट में टोटल आप देखोगे 64 सेक्शंस है और 8 चैप्टर है। तो बेसिकली ये पूरा एक्ट 8 चैप्टर में बटा हुआ है और ये 8 चैप्टर 64 सेक्शन में बटा हुआ है। तो हम लोग 64 सेक्शन में से जैसे ये वाला पार्ट देख लो आप, चैप्टर 6, ये तो पढ़ेंगे ही नहीं। ये जितना चैप्टर है ना, इस चैप्टर को भी हम लोग पढ़ेंगे। चैप्टर वाइज चैप्टर नहीं पढ़ेंगे, टॉपिक वाइज पढ़ेंगे हम लोग। देखो ये अभी जब मैं आपको इंट्रोडक्शन पढ़ाऊंगा ना, सॉरी ऑब्जेक्टिव जब मैं पढ़ाऊंगा तो ये पूरा क्लियर हो जाएगा। और ये जो पूरा सेक्शन का अरेंजमेंट आप देख रहे हो ना यहाँ पर 64 सेक्शन का अरेंजमेंट, ये भी क्लियर हो जाएगा। जैसे मैं ऑब्जेक्टिव पढ़ाऊंगा आपको ये सब क्लियर हो जाएगा। I hope आपके पास ये होगा, यदि आप Environmental Law पढ़ रहे हो, नहीं भी पढ़ रहे हो तो मैं होगा तो आपको यू क्या बोलते हैं Telegram पे मैं डाल दूंगा, आप वहाँ से भी पढ़ सकते हो। डाउनलोड करना चाहो तो आप कर सकते हो। देखो <clears throat> अभी हम लोग इसको स्टार्ट करेंगे, है ना। देखो अब हम लोग पढ़ने वाले हैं water prevention and control of pollution act 1974। Bare act निकाल लो, पहला पेज आपका बेयर एक्ट में यही है और ये एक्ट नंबर 6 है 1974। 1974 में जो एक्ट आया था उस एक्ट में से, सारे एक्ट में से आप कह सकते हो सेवेंथ सिक्स नंबर वाला जो एक्ट है वो ये एक्ट था। अब सवाल है इस एक्ट का ऑब्जेक्टिव क्या था? ये जो एक्ट लाया गया भाई, ये जो एक्ट लाया गया इसका ऑब्जेक्टिव क्या था, है ना। तो इसका ऑब्जेक्टिव पढ़ते हैं। आप इसका ऑब्जेक्टिव समझो। यहाँ पे देखो इतना दूर में जो ये बातें देख रहे हो ना आप, ये ऑब्जेक्टिव है। यहाँ से टोटल 6 से 7 पॉइंट निकल जाएगा। अभी थोड़ी देर में मैं बताऊंगा कैसे। तो देखो सबसे पहले इसको पढ़ना पड़ेगा, बिना पढ़े आप नहीं कर सकते। An act to provide for the, देखो किस चीज के लिए, prevention and control of water pollution and the maintaining और restoring of wholesomeness of water. ये पहला लाइन को आप जब पढ़ोगे तो इसको ना आप दो तीन भाग में बांट सकते हो। ये एक्ट किस चीज के लिए भाई? प्रिवेंशन और कंट्रोल, क्या चीज का? water pollution का, है ना। water pollution का प्रिवेंशन एंड कंट्रोल। उसके बाद क्या देखो, मेंटेन करना, क्या चीज को मेंटेन और रिस्टोर करना, क्या चीज को भाई? होलसमनेस ऑफ वाटर। यहां पे थोड़ा ट्रिक है, देखो होलसमनेस ऑफ वाटर, देखो मेंटेन करना है और रिस्टोर करना है किसको? Wholesomeness of water. अब ये जो होलसमनेस ऑफ वाटर है भाई, ये क्या है? होलसमनेस ऑफ वाटर क्या होता है? देखो वो ऐसा वाटर जो कि ड्रिंकिंग के लिए फिट हो, ऐसा वाटर जो कि ड्रिंकिंग के लिए फिट हो, fit to use for drinking. Basically water fit कब होगा ड्रिंकिंग के लिए, यूज करने के लिए फिट कब होगा? जब उसमें पैथोजेनिक एजेंट ना हो। अब सवाल है कि ये पैथोजेनिक एजेंट क्या होता है? पैथोजेनिक एजेंट मतलब डिजीज कॉजिंग एजेंट, जो डिजीज कॉज करता है ना उसको हम लोग बोलते हैं पैथोजेनिक एजेंट।
I hope यहाँ तक कोई क्लियर, यहाँ तक दिक्कत नहीं होगा। तो ये जो एक्ट है किस चीज के लिए भाई? प्रिवेंशन एंड कंट्रोल करने के लिए, है ना। किसको कंट्रोल करने के लिए? Water Pollution को। I hope यहाँ तक कोई दिक्कत ना हो। अब सवाल एक, अब मैं आपसे चीज पूछता हूं, यदि अपने को वाटर को पोल्यूट करने से बचाना है, प्रिवेंशन करना, उसको कंट्रोल करना, तो कैसे कर सकते हो आप? उसके लिए सबसे पहले अपन को क्या करना पड़ेगा? इस चीज को प्रिवेंशन और कंट्रोल करने के लिए अपने को स्टैब्लिशमेंट करना पड़ेगा। क्या चीज का भाई? बोर्ड का। आप बोर्ड बनाओगे ना, एक अथॉरिटी तो बनाओगे ना, जिसका काम होगा कि water Pollution को प्रिवेंट करना। तो हम लोग क्या करेंगे? स्टैब्लिशमेंट करेंगे किसका भाई? स्टैब्लिशमेंट करेंगे बोर्ड का। और इस बोर्ड का क्या काम होगा? इस बोर्ड का काम होगा प्रिवेंशन करना क्या चीज को भाई? Water Pollution को। I hope ये सब समझ में आ रहा होगा। अच्छा, बोर्ड तो बना दोगे, बोर्ड बना के क्या बोर्ड प्रिवेंट कर देगा water Pollution से, कंट्रोल कर देगा water Pollution को? नहीं भाई, उसको कुछ बोर्ड्स को आपको पावर एंड फंक्शंस कर देना पड़ेगा, कुछ पावर्स देना पड़ेगा, तभी तो वो फंक्शंस कर पाएगा ना। तो देखो यहाँ पे क्या बहुत अच्छा लाइन लिखा हुआ है, for the establishment with a view to carrying out the conferring and assigning to such boards. इस बोर्ड को क्या करना पड़ेगा भाई? पावर देना पड़ेगा ना, बोर्ड्स पावर एंड फंक्शंस, है ना। अब देखो सिर्फ पावर एंड फंक्शंस देने से नहीं होगा, है ना, कुछ कुछ आपको पनिशमेंट भी डालना पड़ेगा, है ना, कुछ पनिशमेंट भी देना पड़ेगा भाई, कुछ पनिशमेंट का प्रावधान भी करना पड़ेगा। <clears throat> I hope यहां तक आपको समझ में आ रहा होगा। ऑब्जेक्टिव समझ में आ रहा है तो प्लीज आप कमेंट सेक्शन में बताओ मुझे। कमेंट सेक्शन में आप बताते हो तो बहुत अच्छा लगता है, कमेंट करो, है ना। I hope यहाँ तक आपको ऑब्जेक्टिव समझ में आएगा। अब जो ऑब्जेक्टिव मैं ऊपर दिखाऊंगा ना आपको बहुत ईजिली समझ में आएगा। थोड़ा टाइम टेकन होगा, बहुत लंबा हो सकता है वीडियो, लेकिन आप यदि ये पढ़ लिए ना आपको दोबारा कोई और वीडियोस देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। चलो अब हम लोग देखते हैं ऑब्जेक्टिव। सबसे पहला ऑब्जेक्टिव देखो इसका क्या है, provide clean drinking water to all citizens. ये हम लोग पढ़ चुके हैं। पहला इस एक्ट का ऑब्जेक्टिव है कि हमारे जो देश के सिटीजन्स हैं ना, इनको क्लीन ड्रिंकिंग वाटर प्रोवाइड करना है। दूसरा हम लोग देखे थे water Pollution से प्रिवेंशन एंड कंट्रोल भी करना है भाई। उसके बाद इसका क्या काम था, होलसमनेस ऑफ वाटर, मतलब यूज के लिए फिट बनाना है ना, उसको रिस्टोर करना और मेंटेन करना। देख रहे हो। नेक्स्ट है अपन को क्या करना पड़ेगा, सेंट्रल और स्टेट बोर्ड को स्टैब्लिश करना पड़ेगा। किस चीज के लिए, प्रिवेंशन और कंट्रोल के लिए। आप जो ये प्रिवेंशन ऑफ कंट्रोल करोगे ना water Pollution के, इसके लिए आपको एक बोर्ड बनाना पड़ेगा। वो बोर्ड को आपको कुछ पावर्स देना पड़ेगा ना भाई, कुछ पावर उसको कन्फर्ट या बोल सकते हो असाइन करना पड़ेगा, तभी तो वो बोर्ड फंक्शंस कर पाएगा अच्छे से। उसके बाद कुछ आपको इसमें पनिशमेंट का प्रोविजन भी करना पड़ेगा। अब लोग नहीं सुनेंगे बात, लोग यदि बात नहीं सुनेंगे, पीपल्स बात नहीं सुनेंगे तो उसको क्या करेंगे हम लोग, पेनल्टी लगाएँगे उस पर, है ना, पनिशमेंट देंगे उसको। और उसके बाद हम लोगों को कुछ वाटर टेस्टिंग लैब भी बनाना पड़ेगा। लास्ट वाला ये जो मिसलेनियस आप देख रहे हो, इसमें हम लोग कुछ पढ़ते हैं, यहाँ से जनरली क्वेश्चंस नहीं आता है। खैर, तो अपन को क्या करना पड़ेगा, कुछ लैब स्टैब्लिश करना पड़ेगा, ठीक है। अब देखो इसी ऑब्जेक्टिव पे आप जो भी बेयर एक्ट में ऑब्जेक्टिव नीचे पढ़े, इसी ऑब्जेक्टिव के बेस पे आपको क्या देखने को मिलेगा, इस पूरे पूरे एक्ट का अरेंजमेंट। आपको इस पूरे एक्ट का अरेंजमेंट, इसी ये जो पूरा एक्ट है ना आपका एट चैप्टर, कितना एट चैप्टर, ये जो पूरा एट चैप्टर है ना, जिसमें कि आपको कितना सेक्शंस है, सिक्सटी फोर। ये 64 सेक्शंस जो है, ये पूरे एट चैप्टर 64 सेक्शंस आपका ऑब्जेक्टिव पे, यदि आपको ऑब्जेक्टिव समझ में आ गया ना इस एक्ट का, तो आपको ये एट सेक्शन भी समझ में आ जाएगा। देखो पहला तो प्रिलिमिनरी होता है, ये सबको पता है, प्रिलिमिनरी में कुछ ज़्यादा ऐसा है नहीं। नेक्स्ट दूसरा हम पढ़ोगे आप सेंट्रल और स्टेट बोर्ड, उसके बाद ज्वाइंट बोर्ड, सब इसमें आपको मिल रहा है। देखो सबसे पहले ज्वाइंट बोर्ड बनाओगे तभी तो ये क्या करेगा भाई, प्रिवेंट एंड कंट्रोल करेगा water pollution को। उसके बाद क्या है, आप सेंट्रल बोर्ड और स्टेट बोर्ड तो बना दिए पॉल्यूशन को कंट्रोल करने के लिए, भाई इसको कुछ पावर भी तो देना पड़ेगा, उस बोर्ड का कुछ तो फंक्शंस भी तो होगा, समझ गए। उसके बाद water pollution को कंट्रोल कैसे करेंगे और प्रिवेंट कैसे करेंगे। उसके बाद अब ये जो बोर्ड्स बनेगा इसको फंड कहाँ से आएगा, है ना, उसका ऑडिट, ये इंपॉर्टेंट नहीं है हमारे लिए और यहाँ से क्वेश्चंस भी नहीं आता है, तो इसको हम लोग अपन साइड रखते हैं। नेक्स्ट है कुछ, यदि देखो सिर्फ प्रिवेंशन कंट्रोल बना दिए, पावर्स दे दिए, लेकिन यदि पेनल्टीज नहीं है, है ना, पीनल प्रोविजन नहीं है, पनिशमेंट नहीं है, तो लोग अच्छे से फॉलो नहीं करते हैं किसी भी कानून को। तो क्या किया हम लोग चैप्टर सेवन में कुछ पनिशमेंट का प्रोविजन कर देते हैं। लास्ट में मिसलेनियस है, जैसे कि लैब बनाना, ये बनाना, वो बनाना, टेस्टिंग एजेंसी टेस्ट कैसे करेगी, ये सब कुछ है इसमें, है ना। तो ये भी इतना इंपॉर्टेंट नहीं है अपन के लिए। इंपॉर्टेंट क्या क्या है एक बार ही देख लेते हैं ना, एक बार ही देख लेते हैं अपन के लिए इंपॉर्टेंट क्या क्या है। अपन के लिए इंपॉर्टेंट ये है चैप्टर टू, चैप्टर फोर, चैप्टर फाइव और चैप्टर सिक्स, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके बाद थोड़ा सा ये प्रिलिमिनरी भी इंपॉर्टेंट है और ज्वाइंट बोर्ड भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और ये आपको तो पता ही है सिक्सटी फोर सेक्शन और एट चैप्टर, बस। I hope ये बेसिक्स। अब जब आप ये देखोगे ना आपको इजीली समझ में आएगा।
एक बारी मैं थोड़ा सा ना स्टार्टिंग से आपको दिखा देता हूँ, बस देखते जाओ। Central board constitution, state board का डिस्क्वालिफिकेशन, वैकेंसी, ये सब अभी हम लोग थोड़ा थोड़ा ये इन सब पे बात करेंगे ताकि आपको लगे कि आपने पूरा बेयर एक्ट पढ़ा है। ऐसा नहीं कि सिर्फ ऊपर ऊपर निकल गए, है ना, फिर आपको भी मज़ा नहीं आएगा और समझने में भी थोड़ा प्रॉब्लम हो सकता है। देखो नेक्स्ट जॉइंट बोर्ड, उसके बाद है power and functions of the board, इसमें सेंट्रल बोर्ड, स्टेट बोर्ड दोनों का फंक्शंस देखेंगे। उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे चैप्टर फाइव में कि prevention and control of water pollution, कैसे हम लोग प्रिवेंट कर सकते हैं water pollution को। तो ये पढ़ने के बाद अपन को इतना समझ में आ रहा है कि सबसे पहले हम लोग क्या पढ़ेंगे भाई, सबसे पहले हम लोग पढ़ने वाले हैं, देखो यहाँ पर देखो, तो सबसे पहले अपन को क्या पढ़ना चाहिए, आप खुद बोलोगे सबसे पहले अपन को पढ़ना चाहिए ये चैप्टर सेकेंड, और चैप्टर सेकेंड को पढ़ना चाहिए। और चैप्टर सेकेंड में आप ही से मैं पूछूँ तो आप बोलोगे सबसे पहले अपन को ये पढ़ना चाहिए सेंट्रल बोर्ड और स्टेट बोर्ड का कॉन्स्टिट्यूशन, मतलब कैसे बनेगा, क्या कितने मेंबर्स चाहिए, है ना, बोर्ड में, तो वो पढ़ना चाहिए अपन को। चलो ठीक है, स्टार्ट करते हैं अपन। देखो जब आप बेयर एक्ट पढ़ोगे ना तो यहाँ पे कुछ पॉइंट्स है, ये आपके बेयर एक्ट में आपको समझ में आ गया होगा। Whereas parliament has no power to make laws for the state with respect to the matter. देखो यहाँ पे वही चीज़ है, यदि स्टेट लिस्ट में मैटर है, स्टेट लिस्ट में यदि कोई सब्जेक्ट है तो उस पर पार्लियामेंट कैसे लॉज बनाएगा। तो यदि आर्टिकल, ये वही चीज़ है जो मैंने आपको बताया ना, यहाँ पे नेक्स्ट टाइम पास हो जाएगा। अब देखो यहाँ पे थोड़ा सा आप इसको पढ़ लेना, अब वही चीज़ है यहाँ पे देखो, जो भी लेजिस्लेचर है ना स्टेट का, वहाँ से हाउस में पास करना पड़ेगा, जैसे आसाम, बिहार, इन सब स्टेट्स में से लेजिस्लेशन में पास हुआ, फिर फाइनली इनेक्टमेंट हुआ। चलो इस समय कुछ नहीं है, पहला चैप्टर है इस एक्ट का। देखो किसी भी एक्ट का जो पहला प्रीलिमिनरी होता है ना, उसमें सबसे पहले शॉर्ट टाइटल, अप्लीकेशन मतलब अप्लाई कहाँ कहाँ होगा, कमिश्मेंट। कमिश्मेंट आप देख रहे हो डिफरेंट स्टेट का डिफरेंट डिफरेंट टाइम होगा, है ना, कुछ स्टेट एक साथ हुआ, कुछ बाद में हुआ, तो वो अपन के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। बस अपन के लिए यहाँ से सिर्फ ये इंपॉर्टेंट है कि इस एक्ट को, this act may be called water prevention and control of pollution act, ये अपन के लिए इंपॉर्टेंट है, बात खत्म। नेक्स्ट हम लोग के लिए ये डेफिनेशन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, section two sub clause A, है ना, तो क्लॉज ए, सब क्लॉज नहीं, sorry clause A, definition section two और क्लॉज ए। देखो इसमें इंपॉर्टेंट अपन के लिए क्या है, अपन के लिए इंपॉर्टेंट ये है ऑक्यूपायर, ये ऊपर में ये सब मक्खन है, कुछ नहीं है। बोर्ड आपको नहीं पता है, बोर्ड मीन सेंट्रल और state board, simple. Central board means क्या होगा, central pollution control board.
खत्म। और वो कौन सा बोर्ड? जो कि सेक्शन थ्री के अंदर बना है। मेंबर, सिंपल है, जो बोर्ड का मेंबर को क्या बोलेंगे भाई? मेंबर बोलेंगे। इसमें चेयरमैन भी इंक्लूड होगा। नेक्स्ट ऑक्यूपायर, ये थोड़ा सा अपन के लिए इंपॉर्टेंट है। ऑक्यूपाई किसको बोलेंगे? मान लो कि ये एक फैक्ट्री है, ठीक है, इस फैक्ट्री का जो अफेयर है, इस फैक्ट्री को जो मेंटेन करता है, इस फैक्ट्री को जो चलाता है, मतलब हम लोग क्या बोलेंगे, उस पर्सन के कंट्रोल में है ये फैक्ट्री, ये फैक्ट्री उस पर्सन के कंट्रोल में है। देखो अब इसको पढ़ो तो आपको समझ में आराम से आएगा। Occupier in relation to any factory or premises means the person who has the control over the affair of the factory or the premises and include in the relation to any substance the person or position. Basically वही चीज बोला जा रहा है कि ये जो पर्सन था, ये पर्सन को हम लोग ऑक्यूपायर बोल देंगे। मान लो कि इस पर्सन के ही पोजीशन में ये फैक्ट्री है ना, है कि नहीं, और इसी पर्सन के प्रीमिसेस में यदि कोई चीज हो रहा है जिसके कंट्रोल में है, उसको हम लोग बोलते हैं ऑक्यूपायर। चलो नेक्स्ट, कुछ नहीं है इसमें। आउटलेट में हम लोग क्या बोलेंगे? चैनल और पाइप। वो चैनल और पाइप जिससे क्या होता है, आप देखते हो ना ट्रेड एफ्लुएंट्स और सीवेज, इससे मान लो बहुत कचड़ा उचड़ा जा रहा है ना, और ये जनरली जा रहा है कोई बड़ा सा रिवर में मिल रहा है, तो ये जो चैनल है और ये जो आप कह सकते हो बड़ा सा पाइप है, इसको हम लोग बोलते हैं आउटलेट, सिंपल। उसके बाद है पोल्यूशन, थोड़ा सा ये पेचीदा है, यहाँ पे आपको समय देना पड़ेगा। यदि आप पहला वीडियोस देखे होगे एयर पोल्यूशन वाला, या पोल्यूशन देखे होगे आप, पोल्यूशन का एक, एक लेक्चर है बहुत डेढ़, डेढ़ घंटे का है, जिसमें कि मैंने छः पोल्यूशन को, आ, अच्छे से एक्सप्लेन किया है। एयर पोल्यूशन, water pollution, मतलब इन सब का कॉजेज़ क्या है, अफेक्ट क्या है, प्रिवेंट कैसे कर सकते हैं। यदि वो वीडियो आपने देखा है तो आपको पता होगा पोल्यूशन क्या होता है। पोल्यूशन मीन्स क्या है, जिसमें हम लोग water pollution की बात कर रहे हैं ना, तो यदि वाटर कंटामिनेट हो जाएगा, वाटर का कंटामिनेशन को हम लोग बोलेंगे water pollution. देखो यहाँ पे देखो, देखो <clears throat> pollution means such contamination of water. Water यदि कंटामिनेट हो जाएगा तो हम लोग बोलेंगे वाटर पोल्यूट हो चुका है। अब हम लोग पढ़ रहे हैं पोल्यूशन। पोल्यूशन का मतलब होता है, जैसे मान लो कोई सब्सटेंस है, जैसे मान लो यहाँ पर हम लोग वाटर पोल्यूशन पढ़ रहे हैं तो वाटर के बारे में पढ़ें। ये एक वाटर है, ठीक है, इसका जो एक बायोलॉजिकल केमिकल प्रॉपर्टीज है, इसमें यदि किसी भी तरह का चेंजेस हुआ, यदि किसी भी तरह का अल्ट्रेशन हुआ तो हम लोग क्या बोलेंगे, और यदि ये कंटामिनेट हुआ तो हम लोग बोलेंगे ये वाटर क्या हो चुका है, पोल्यूट हो चुका है, वाटर का क्या हो चुका है, पोल्यूशन हो चुका है। किसी भी तरह का कंटामिनेशन हो रहा है या किसी भी तरह का अल्टर हो रहा है, किसी भी तरह का चेंजेस हो रहा है। अब चेंजेस या अल्टर कैसे हो सकता है, आप खुद सोच के देखो। ये नॉर्मल पानी है अपना, ये चेंजेस कैसे होगा, इसमें मान लो हम लोग कोई कचरा छोड़ दिए, कोई सीवेज वाटर छोड़ दिए, है ना, गंदा पानी इसमें हम लोग छोड़ दिए, तो हम लोग क्या बोलेंगे, गंदा पानी, ब्लैक कलर का गंदा पानी इसमें हम लोग छोड़ दिए यदि, तो हम लोग ये क्या बोलेंगे भाई, ये जो वाटर है ना ये अल्टर हो चुका है, ये चेंजेस हो चुका है, पहले जैसा अब तो रहा नहीं ना वाटर, तो हम लोग क्या बोलेंगे, वाटर का पोल्यूशन हो चुका है। अब देखो ये जो आप इसमें जो फेंक रहे हो, आप कह सकते हो सीवेज, ट्रेड इन्फ्लुएंट, है ना, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली ये क्या करेगा, क्रिएट करेगा न्यूसेंस। क्या क्रिएट करेगा भाई, न्यूसेंस। और ये जो वाटर है अब क्या हो जाएगा, हार्मफुल। किसके लिए, हम पब्लिक के लिए, कोई डोमेस्टिक, कमर्शियल, इंडस्ट्रियल, एग्रीकल्चर, सब के लिए क्या हो जाएगा, ये हार्मफुल हो जाएगा, ठीक है। एनिमल्स, इक्विटी लाइफ, सबका लाइफ के लिए क्या हो जाएगा ये भाई, ये हार्मफुल हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट है सीवेज इफ्लुएंट। देखो अपने पास उतना टाइम नहीं है कि और भी डिटेल में मैं जाऊं, और डिटेल जाऊंगा तो और भी इजी हो सकता है। नेक्स्ट है sewage effluent. Sewage effluent means क्या होता है, means effluent from any sewer, sewerage system. देखते हो ना सीवर सिस्टम से जो सीवर आता है ना उसी को हम लोग बोलते हैं। देखते हो ना जनरली कभी कभी देखना बड़ा सा रिवर है, उसमें कहीं से ये नाला होके, या कह सकते हो नाला कोई चैनल बोलते हैं हम लोग, चैनल होके पानी, गंदा पानी आके रिवर में जो मिल रहा है, ये जो बीच का वाटर है इसमें ना, इसको हम लोग क्या बोलेंगे, सीवेज इफ्लुएंट। नेक्स्ट है स्ट्रीम। स्ट्रीम में आप कह सकते हो, स्ट्रीम में ये भी कह सकते हो रिवर, वाटर कोर्स, है ना। उसके बाद नेक्स्ट है इसमें सब ट्रेन। आप इसको जब वो ऊपर पढ़ोगे ना सी, इसमें सब आ जाएगा। या कोई ऐसा प्लेस है जहाँ पे वाटर है, गवर्नमेंट चाहे नोटिफिकेशन निकाल के उसको भी स्ट्रीम घोषित कर सकती है। नेक्स्ट है trade effluent. It include any liquid, gases, solid substance which is discharge from any premises use for care. वही चीज है। ट्रेड इफ्लुएंट किसको बोलेंगे, जो इंडस्ट्रीज से, जो ट्रीटमेंट प्लांट से, डिस्पोजल ट्रीटमेंट प्लांट से यदि कोई ऐसा गैसियस या लिक्विड सब्सटेंस निकल रहा है उसको हम लोग बोलेंगे ट्रेड इफ्लुएंट। इंडस्ट्रीज ऑपरेशन या हमारे घर से, है ना, ट्रीटमेंट प्लांट से, डिस, ये सब जो चीज़, या हमारे डोमेस्टिक घर से जो सामान सब निकलता, सामान सब निकलता है और वो लिक्विड फॉर्म में या गैसेस फॉर्म में या फिर सॉलिड सब्सटेंस के फॉर्म में डिस्चार्ज जो हो जाता है उसी को हम लोग बोलते हैं ट्रेड इफ्लुएंट। ये कुछ इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस था, वो हम लोग पढ़ चुके हैं। अच्छा, यहाँ पे एक दो वर्ड है, आई होप आपको ये पता होगा, स्टेट बोर्ड, स्टेट गवर्नमेंट, ये सब अपन को पता है। चलो थोड़ा हम लोग देख लेते हैं pollution control board for union territory. तो सवाल एक मेरा था कि भाई आ, आ, हम लोग तो ये पढ़ चुके हैं कि स्टेट बोर्ड होता है एक, एक सेंट्रल बोर्ड होता है और एक ज्वाइंट बोर्ड होता है। तो स्टेट के लिए स्टेट और पूरे इंडिया के लिए, होल इंडिया के लिए, चलो होल इंडिया के लिए होता है सीपी, आप लोग जानते ही हो, है ना, सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड। उसके बाद स्टेट के लिए स्टेट कंट्रोल पोल्यूशन बोर्ड। उसके बाद हम लोग देखते हैं दो से ज़्यादा स्टेट है तो उसके लिए कभी-कभी हम लोग बना देते हैं, कभी-कभी ज्वाइंट पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड। सवाल ये है सर, यूनियन टेरिटरी के लिए क्या पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड होगा? तो यूनियन टेरिटरी नाम से क्लियर है ना कि ये जो कोई मान लो यूनियन टेरिटरी है, मान लो कि ये पौंडीचेरी है, ये जो टेरिटरी है ये तो ऑलरेडी सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर में है ना, यूनियन के अंदर में है, तो यहाँ पे कौन सा बोर्ड होगा? Central pollution control board, simple. और ये जो बोर्ड है ये तो सेंट्रल गवर्नमेंट का है ना भाई, तो और यहाँ पर रूल भी सेंट्रल गवर्नमेंट का, तो यहाँ पे कोई ऐसा स्टेट बोर्ड नहीं होगा, यहाँ पे कोई स्टेट बोर्ड नहीं होगा यूनियन टेरिटरी के लिए। यूनियन टेरिटरी के लिए सेंट्रल बोर्ड ही सारा काम करेगा। नेक्स्ट है, <clears throat> नेक्स्ट हम लोग देखते हैं बोर्ड मेंबर। चलो, terms and condition of service of member. तो बेसिकली हम लोग बात कर रहे हैं बोर्ड के जो मेंबर होंगे, ये देख रहे हो आप बोर्ड का मेंबर, ये जो बोर्ड के मेंबर होंगे भाई, <clears throat> अब हम लोग इसका टर्म्स एंड कंडीशन देखते हैं। तो जैसे मान लो ये सेक्रेटरी है, सेक्रेटरी के अलावा जो भी मेंबर होंगे कितने साल का उनका टर्म होगा? थ्री इयर्स का। कितने साल का होगा भाई? थ्री इयर्स का। उसके बाद देखो कोई भी पर्सन, कोई भी पर्सन कभी भी any time, may be at any time resign कर सकता है अपने ऑफिस से, है ना, अदर देन सेक्रेटरी। उसके बाद है यदि चेयरमैन को मान लो कि रिजिग्नेशन देना है तो वो किसको रिजिग्नेशन देगा भाई? सेंट्रल गवर्नमेंट और द स्टेट गवर्नमेंट। नेक्स्ट है इन केस यदि रिजिग्नेशन आप ऐसा कह लो चेयरमैन के अलावा कोई और रेजिग्नेशन देगा तो वो किसको देगा? मान लो कोई और ये नॉर्मल ऑफिस स्टाफ है, ऑफिस स्टाफ नहीं, मान लो कि ये अदर मेंबर है अदर देन चेयरमैन, चेयरमैन के अलावा कोई और मेंबर है, इसको देना है रेजिग्नेशन, तो ये किसको देगा भाई? ऑब्वियसली बात है सबसे हेड कौन होगा? चेयरमैन, तो ये चेयरमैन को देगा।
अब मान लो एक, एक पॉइंट ये पढ़ लो, यदि a member of board other than secretary, है ना, यदि shall be deemed to have vacate his seat if remains absent three consecutive meetings of the board। मान लो बोर्ड तीन बार कंसेक्यूटिव तीन बार, अ, इस लगातार तीन बार मीटिंग बैठा और ये सेक्रेटरी साहब नहीं लगातार तीन बार इस मीटिंग में रहे विदाउट सफिशिएंट रीजन, तो ये जो एग्जीक्यूटिव, आप सॉरी, ये जो सेक्रेटरी साहब हैं इनका जो सीट है वो ख़त्म हो जाएगा। अब देखो मीटिंग ऑफ बोर्ड, बोर्ड का जो मीटिंग है इस, अ, ये और basically at least every three months पे होना चाहिए। बोर्ड का जो मीटिंग है हर एक तीन महीने पे एक बार एटलीस्ट होना चाहिए। चलो हम लोग देखते हैं अपना बोर्ड का मेंबरशिप कैसे डिस्क्वालीफाई हो सकता है। कोई पर्सन यदि, जैसे ये पर्सन है, अब हम लोग देखेंगे कि डिस्क्वालिफिकेशन कैसे हो सकता है, इसका मेंबरशिप, ये जो पर्सन है इसका कैसे हो सकता है डिस्क्वालिफिकेशन। सबसे पहले इंसॉल्वेंसी, यदि इस, इस पर्सन को अनसाउंड माइंड डिक्लेयर कर दिया गया कॉम्पिटेंट कोर्ट के द्वारा तो भी ये डिस्क्वालीफाई हो सकता है। दूसरा, यदि किसी केस में यदि कॉन्विक्ट हो गया है ये तो हो सकता है, या फिर वाटर एक्ट में किसी, आप ऐसे कह लो कि वाटर एक्ट में किसी ऑफेंस में यदि कन्विक्शन है इसका तो भी ये नहीं बन सकता है बोर्ड मेंबर। नेक्स्ट, यदि इसका कोई पार्टनरशिप है, है ना, किसी ऐसे फर्म में, किसी ऐसी कंपनी में पार्टनरशिप है जो कि क्या चीज़ का बिजनेस करती है, मैन्युफैक्चरिंग, सेल, हायर मशीनरीज और इस तरह का करती है, उससे कुछ सीवेजेस निकलता है, है ना, तो वो पर्सन बोर्ड का मेंबर नहीं हो सकता। मान लो कि मेरा, आ, एक मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है, इस यूनिट से बहुत ज़्यादा सीवेज ट्रेड इफ्लुएंट्स निकल रहा है, तो मैं बोर्ड का मेंबर नहीं बन सकता हूँ, सिंपल। नेक्स्ट है उसके बाद वर्किंग एज डायरेक्टर और सेक्रेटरी और मैनेजर और employ of a any company firm having the contract with the board. जिस, जैसे मान लो मैं यदि किसी ऐसे कंपनी का डायरेक्टर हूँ, सेक्रेटरी हूँ, मैनेजर हूँ या फिर एम्प्लॉय हूँ और वो कंपनी का कॉन्ट्रैक्ट है बोर्ड के साथ, तो फिर मैं नहीं बन सकता हूँ, आ, बोर्ड का मेंबर। यदि मैं हूँ और पता चल गया बोर्ड को तो मेरा मेंबरशिप क्या हो जाएगा, डिस्क्वालीफाई, है ना। I hope ये समझ में आया होगा। अब जैसे मान लो कोई पर्सन यदि डिस्क्वालीफाई हो गया तो क्या वो दोबारा से, जैसे मान लो एक मेंबर है वो डिस्क्वालीफाई हो गया, उसको रिमूव कर दिया गया अंडर सेक्शन 6, तो क्या वो फिर से रीनॉमिनेशन हो सकता है उसका? नहीं।
चलो अब हम लोग पढ़ने वाले हैं सेंट्रल बोर्ड, है ना, सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड। अब सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड, ये देखो सीपीसीबी, है ना, इसका जो कॉन्स्टिट्यूशन है ना ये कैसे होगा, सेक्शन 3 में बताया गया है। तो सबसे पहले क्या है, ए फुल टाइम चेयरमैन, और उसके बाद है not more than 5 officials, है ना। सेंट्रल गवर्नमेंट का जो रिप्रेजेंटेटिव होगा उसमें कितना हो सकता है भाई, बस 5, 5 से ज़्यादा सेंट्रल गवर्नमेंट का रिप्रेजेंटेटिव नहीं हो सकता है। और स्टेट बोर्ड से कितने मेंबर आएंगे, 5 members, not more than 5 members, ठीक है। कितने मेंबर आ सकते हैं, सिर्फ 5 मेंबर, और उसमें से 2 लोकल, लोकल अथॉरिटी को भी रिप्रेजेंट करेंगे, है ना। नेक्स्ट है not more than 3 member to represent the interest of, देखो यहाँ पे एग्रीकल्चर, फिशरीज इंडस्ट्रीज और ट्रेड और any interest which in the opinion of government, basically कि 3 मेंबर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए एग्रीकल्चर, फिशरीज सबसे, ठीक है। नेक्स्ट है दो पर्सन, टू पर्सन होना चाहिए किसे भाई, रिप्रेजेंट the company और corporation owned by the control manage by central government. Next है फुल टाइम मेंबर होना चाहिए सेक्रेटरी, है ना, जिसके पास किस चीज़ का क्वालिफिकेशन होना चाहिए, जिसके पास नॉलेज होना चाहिए, एक्सपीरियंस होना चाहिए, क्या चीज़ से related, scientific engineering and management होना चाहिए, किस चीज़ से रिलेटेड, पोल्यूशन कंट्रोल से। यदि कोई पर्सन ऐसा है जिसके पास बहुत ज़्यादा नॉलेज है, एक्सपीरियंस है किस चीज़ का, पोल्यूशन कंट्रोल का, साइंटिफिक इंजीनियरिंग मैनेजमेंट एस्पेक्ट्स उसको पता है, तो वो बन सकता है यहाँ का सेक्रेटरी। तो ये कुछ, ये कुछ आपको सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड का कॉन्स्टिट्यूशन है। नेक्स्ट है फंक्शन। नेक्स्ट अपन देखेंगे functions of the pollution control board. <clears throat> देखो फंक्शंस जो है सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड का, ये अपन को कहाँ मिलता है भाई, ये अपन को मिलता है सेक्शन 16। सेक्शन 16 में ये फंक्शंस सारा लिखा हुआ है। तो सबसे पहला फंक्शंस क्या है सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड का, कि ये प्रमोट करेगा किसको भाई, क्लीननेस को। किसको, क्लीननेस किसका, स्ट्रीम का, वेल का, है ना, डिफरेंट एरिया ऑफ स्टेट। उसके बाद है, इसके अलावा क्या क्या फंक्शन है। सबसे पहला काम है एडवाइस करना, किसको, सेंट्रल गवर्नमेंट को। अब सवाल है ये जो बोर्ड बनाया गया किस चीज से रिलेटेड, पोल्यूशन कंट्रोल के लिए किया गया ना, तो ये जो एडवाइस करेगा सेंट्रल गवर्नमेंट को कौन सा मैटर पे, है ना, तो ये ऑब्वियसली जिस चीज के लिए इसको बनाया गया, prevention of, prevention and control of water pollution, इस रिलेटेड प्रिवेंशन कैसे कर सकते हैं, water pollution का कंट्रोल कैसे कर सकते हैं, ये चीज से रिलेटेड सेंट्रल गवर्नमेंट को एडवाइस करने की काम करेगी ये बोर्ड।
नेक्स्ट है, ये कोऑर्डिनेट करेगा एक्टिविटीज किसके साथ, स्टेट पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के साथ, और डिस्प्यूट को रिजॉल्व करेगा। और ये स्टेट पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड को गाइडेंस और असिस्टेंस भी प्रोवाइड करने का काम करेगा। इन केस मान लो वाटर पॉल्यूशन प्रिवेंशन से रिलेटेड कोई इश्यूज फेस कर रहा है यदि स्टेट पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड, तो उस केस में ये टेक्निकल असिस्टेंस भी उसको देंगे। नेक्स्ट है, ये क्या करेंगे, ये लोग प्लान करेंगे, ऑर्गेनाइज करेंगे किसके लिए, जो पर्सन, देखो जो पर्सन वाटर पोल्यूशन कंट्रोल करने में, अ, इंगेज है उस पर्सन का ट्रेनिंग का भी काम करते हैं ये लोग, ट्रेनिंग देने का भी काम करेंगे कौन, सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड। उसके बाद है ये लोग क्या करेंगे, मास मीडिया के थ्रू, आप देखते हो ना अभी किसी के फ़ोन में यदि ट्विटर है तो आप ट्विटर पे भी जाके चेक करना, सेंट्रल पोल्यूशन बोर्ड ये लोग क्या करते हैं, प्रोग्राम्स चलाते हैं, किस तरह से वाटर पोल्यूशन को प्रिवेंट कर सकते हैं, ये सब चीज़ें ये लोग कमेंट करो, बहुत अच्छा लगता है। देखो अभी जस्ट एक कमेंट आया वाई टी स्टूडियो है ना, बहुत अच्छा लगता है। प्लीज़ आप जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके कमेंट करो और मुझे बताओ कि आपको समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। नेक्स्ट इनका काम क्या होता है, स्टैटिकल्स, अ, मतलब स्टैटिक्स डेटा, टेक्निकल और डेटा, ये सबसे रिलेटेड डेटास ये देते हैं, है ना, ताकि हम लोग प्रिवेंट कर सके वाटर पोल्यूशन को। गाइडलाइंस ये लोग जारी करते हैं कि कैसे हम लोग सीवेज को डिस्पोजल कर सकते हैं, कैसे ट्रीटमेंट कर सकते हैं, तो ये सब काम होता है सेंट्रल पोल्यूशन का। और जो ये लोग, अ, प्लान बनाते हैं उसको एग्जीक्यूट करना भी इनका काम होता है। अब जो लैब बनेगा, है ना, लैब को स्टैब्लिश करना भी इनका काम होता है सेंट्रल पोल्यूशन बोर्ड का। I hope यहाँ तक आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट हम लोग पढ़ने वाले हैं power of the central pollution control board. Fast fast मैं इसीलिए बोल रहा हूँ क्योंकि टाइम बहुत ज़्यादा लग जाएगा, मैं यदि धीरे बोलते रहूँगा, है ना। खैर हम लोग देखते हैं power of central pollution control board, इसका पावर क्या क्या है। सबसे पहला पावर, अच्छा इसको जो पावर मिला है किस सेक्शन से मिला है, सेक्शन 18, है ना, section 18 of the water act. इसको पावर क्या मिला है, ये डायरेक्शन दे सकता है किसको भाई, स्टेट पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड को। सबसे पहला पावर देख लिए अपन। दूसरा पावर इसको क्या मिला हुआ है, ये क्या कर सकता है, इनकेस मान लो कि ये कोई गाइडेंस दिया, ये कोई ऑर्डर दिया है, इनकेस मान लो स्टेट पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड को, स्टेट पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड को मान लो कोई डायरेक्शन दिया सीपीसीबी, है ना, और ये यदि कॉम्प्रोमाइज, अ, मतलब वो उसको फॉलो नहीं किया, कॉम्प्लाई-, कॉम्प्लायंसेस नहीं किया, है ना, in case of non compliances ये जो सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड है इसके पास पावर है, इसके पास पावर है कि ये डायरेक्शन दे सकता है, है ना, और इसका जो फंक्शंस है एसपीसीबी का, स्टेट पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड का जो भी फंक्शंस है उसको ये परफॉर्म कर सकता है। नेक्स्ट पावर है कि सीपीसीबी को इंपावर करा जाता है क्या चीज करने का भाई, इशूज डायरेक्शन, ये डायरेक्शन इशू कर सकता है अंडर द सेक्शन 33A, है ना। अब क्या क्या डायरेक्ट कर सकता है देखो, closure, provision, regulation of any industries, operation और प्रोसेस। कोई भी इंडस्ट्रीज चल रहा है उसको रेगुलेट करने के लिए, किसी को प्रोहिबिटेट करने के लिए, ये सब डायरेक्शन देने का इशूज करने, ये सब डायरेक्शन इशू करने का पावर किसके पास है, सीपीसीबी, है ना। उसके बाद मान लो कि कोई ऐसा, आ, आ, ऐसा कह लो कि कोई इंडस्ट्रीज है जो कि फॉलो नहीं कर रहा है गाइडलाइंस को, तो उसका इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई, वाटर सप्लाई को भी स्टॉपेज करने का पावर किसके पास है भाई, सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड। और भी अदर सर्विसेज को मना करा जा सकता है किसके द्वारा, सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के द्वारा। चलो, power of the central government. अब थोड़ा सा हम लोग सेंट्रल गवर्नमेंट का, ये सेंट्रल गवर्नमेंट को भी पावर कहाँ से मिला है, सेक्शन 18। कहाँ से मिला भाई, सेक्शन 18। देखो सेंट्रल गवर्नमेंट को इंपावर करा गया है सेक्शन 18 के द्वारा of water act to give direction. Writing में ये डायरेक्शन दे सकता है सेंट्रल गवर्नमेंट किसको, सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड को। किससे से रिलेटेड भाई, किसी से, इसके फंक्शन से रिलेटेड, ठीक है। नेक्स्ट है CPCB in turn may be give direction to the state pollution control board. अब देखो, अब देखो सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड का जो डायरेक्शन होगा ना, ये सारे स्टेट पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड पे एक बाइंडिंग होता है। मान लो फंक्शन से रिलेटेड कोई guidelines central government, central government कोई गाइडलाइंस सीपीसीबी को दिया और ये कोई गाइडलाइंस एसपीसीबी को देगा, तो ऐसे चलता है। और देखो अभी जो मैं पढ़ा रहा हूँ ना, इसका आपको यदि पीडीएफ चाहिए तो आप जाके Telegram पर को विजिट करो, Lawyer Prashant करके Telegram चैनल है, आप यहाँ पे जाके डाउनलोड कर सकते हो। जो भी चीज़ें आपको डाउनलोड करना है यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। और यदि कोई क्वेरीज है तो आप मुझे Instagram पे या WhatsApp पे पूछ सकते हो। पूरा और भी लेक्चर देखना है तो आप जाके YouTube पे आप यहाँ पे ज्वाइन करो Lawyer Prashant पे।
अब हम लोग पढ़ने वाले हैं स्टेट बोर्ड। स्टेट बोर्ड का जो कॉन्स्टिट्यूशन है ना, ये स्टेट बोर्ड का जो कॉन्स्टिट्यूशन है ये आपको देखने को मिलेगा सेक्शन 4 से। तो स्टेट बोर्ड का जो कॉन्स्टिट्यूशन होता है वो section 4 of water act, ठीक है। अब सवाल है कि ठीक है sir, state pollution control board बनेगा, तो इसमें जो मेंबर होंगे, इसमें जो मेंबर होंगे भाई, तो एक तो सबसे पहले कौन होंगे, चेयरमैन। दूसरा 5 मेंबर जो होंगे वो स्टेट गवर्नमेंट के रिप्रेजेंटेटिव होंगे, 5 मेंबर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, है ना। और 5 मेंबर जो होंगे वो लोकल अथॉरिटीज से आएँगे, ठीक है। स्टेट्स के अंदर जो कुछ लोकल अथॉरिटीज होगा जो फंक्शंस कर रहे होंगे, 5 मेंबर वहाँ से आएँगे। चलो भाई एक मेंबर हो गया, 5 मेंबर हो गया स्टेट गवर्नमेंट से, 5 मेंबर हो गया लोकल अथॉरिटीज से, और 3 मेंबर किधर से आएँगे, वही सेम चीज़ एग्रीकल्चर, फिशरीज, इंडस्ट्रीज इधर से आएँगे। उसके बाद 2 पर्सन किधर से आएँगे भाई, 2 पर्सन आएँगे आपको स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा ओन करा हुआ कंपनीज और कॉरपोरेशन से आएँगे, ठीक है। दो कंपनियाँ ऐसे, आप कह रहे हो दो कंपनियाँ नहीं, दो पर्सन, ठीक है, ऐसे जगह से आएँगे जो कि कंपनीज गवर्नमेंट के द्वारा ओन्ड हो या कॉरपोरेशन गवर्नमेंट के द्वारा ओन हो या कंट्रोल या मैनेज किसके द्वारा हो, स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा, वहाँ से आएँगे। उसके बाद है एक फुल टाइम मेंबर आएँगे, ठीक है, सेक्रेटरी मेंबर, जिसके पास पॉल्यूशन कंट्रोल प्रिवेंशन का क्वालिटीज हो, जैसे कि कुछ क्वालिफिकेशन हो उनके पास, नॉलेज हो, एक्सपीरियंस हो, है ना, इंजीनियरिंग और management aspects of pollution control. उसके बाद है <clears throat> जो भी मेंबर होंगे सेक्रेटरी के अलावा सबका कितने साल तक का टेन्योर होगा यहाँ पे, 3 इयर्स, 3 साल का, ध्यान रखना। ये सब जो मेंबर आप देख रहे हो ना, ये कितने साल के लिए, 3 इयर्स के लिए। और रिटायरमेंट के बाद जब इनका जैसे मान लो 3 इयर्स कंप्लीट हो जाएगा, उसके बाद फिर ये लोग रीनोमिनेट हो सकते हैं। यहाँ पे पढ़ो, a member of board is also eligible for a renomination, तो मतलब रीनॉमिनेशन इन लोगों का हो सकता है। Power of the state control board, ठीक है, स्टेट पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड का हम लोग पावर देखेंगे। देखो सबसे पहले ये जो हमारा state pollution control board S P C B, इसको सबसे पहला पावर मिलता है सेक्शन 20 से।
अब देखो, अब एक बात बताओ, इनको पावर क्यों मिलना चाहिए? भाई पावर मिलेगा तभी तो ये लोग कंट्रोल करेंगे पोल्यूशन को। पोल्यूशन को कंट्रोल करने के लिए पावर तो चाहिए ना। तो सबसे पहला पावर इनको मिलता है सेक्शन 20 में, किस चीज का? पावर टू ऑब्टेन इंफॉर्मेशन, मतलब इंफॉर्मेशन ऑब्टेन करने का इनको पावर मिलता है। अब मान लो स्टेट बोर्ड के द्वारा कोई ऑफिसर अपॉइंटेड हो गया, तो भाई वो पावर उसको दोगे तभी तो वो किसी से जाके इंफॉर्मेशन लेगा, है ना। तो स्टेट बोर्ड को क्या करना पड़ेगा, एक ऑफिसर अपॉइंट करना पड़ेगा, उस ऑफिसर को पावर देना पड़ेगा, भैया तुमको पावर है, तुम जाओ इंफॉर्मेशन ऑब्टेन करके लाओ, है ना। देखो क्या लिखा हुआ है, of any of its officer may, देखो अब यहां से उसका कैसे ऑब्टेन करेगा इंफॉर्मेशन, देखो may make surveys of any area and keep record of flow volume. Basically ये सर्वे करके किसी भी एरिया का फ्लो का रिकॉर्ड रखेगा, वॉल्यूम रखेगा, है ना। अब फ्लो किसका, स्ट्रीम का ना भाई, वेल का, ठीक है। स्ट्रीम तो स्टार्टिंग में मैंने डिस्कस किया था स्ट्रीम के बारे में, है ना। स्ट्रीम के अंदर क्या क्या आएगा, जब यदि आपके पास बेयर एक्ट है तो आप वहां पर डेफिनेशन, डेफिनेशन क्लॉज में जाकर देखो, सबसे लास्ट वाले में, सेकेंड लास्ट में आपको मिलेगा स्ट्रीम, उसको देख लो एक बार यदि दिक्कत हो रहा है तो, है ना। तो स्ट्रीम का फ्लो कितना वॉल्यूम का है, इसका रिकॉर्ड रखेगा तभी तो इंफॉर्मेशन मिलेगा ना भाई। ये पावर किसको दे दिया गया, स्टेट बोर्ड को, मतलब स्टेट बोर्ड के किसी भी एक ऑफिसर को, ठीक है। <clears throat> और भी किसी पर्सन से पूछा जा सकता है कि आप भाई इंफॉर्मेशन दो, इंफॉर्मेशन लेने की बात यहाँ पे कर रही है, आपको बस ध्यान रखना twenty, section 20 power to obtain information. Next है 21 एंड 22, इसमें क्या भाई, पावर टू टेक सैंपल। तो सेम इसी तरह से क्या होगा, स्टेट बोर्ड या फिर आप बोल सकते हो स्टेट बोर्ड के जो ऑफिसर होंगे, स्टेट बोर्ड क्या करेगा, ऑफिसर अपॉइंट करेगा, और ऑफिसर क्या करेगा भाई, किसी भी स्ट्रीम से जाके किसी भी स्ट्रीम का सैंपल ले सकता है। अब स्ट्रीम में मैं बार-बार ये नहीं बोलूंगा रिवर, पॉन्ड, सीज, बेसिकली मैं बोल दूंगा स्ट्रीम, ठीक है। अब स्ट्रीम में क्या होता है जनरली देखना आप, ट्रेड इफ्लुएंट, सीवेज इफ्लुएंट, ये सब क्या कर रिलीज कर दिया जाता है। तो एक ऑफिसर अपॉइंट होगा जिसको हम लोग बोलते हैं इंस्पेक्टर, है ना। तो इंस्पेक्टर के पास ये पावर दे दिया जाता है कि वो जाके स्ट्रीम से सैंपल ले सकता है। अब देखो, <clears throat> अब जब वो सैम, अरे वो जब सैंपल लिया जाएगा ना भाई, वो जब सैंपल लिया जाएगा तो क्या करना पड़ेगा उस ऑफिसर को, जो ऑफिसर उस टाइम पे इंचार्ज में है, जैसे मान लो कि यहाँ से कोई सैंपल ले रहा है और यहाँ पे कोई पर्सन इसका इंचार्ज में है, तो वो ऑफिसर को इसको क्या देना पड़ेगा भाई, नोटिस देना पड़ेगा, है ना। नोटिस देना पड़ेगा कि मैं यहाँ से ये सैंपल ले रहा हूँ, है ना। उसके बाद उसके बाद यहाँ पे ये जो ऑफिसर था इसको भी साइन करना पड़ेगा, ये पर्सन इसको भी साइन करना पड़ेगा, है ना। It should be signed both by the person, है ना, taking the sample by the person in charge of the place. देखो ये ऑफिसर सैंपल ले रहा है और ये इंचार्ज है, तो दोनों को साइन करना पड़ेगा, ठीक है। फिर उसके बाद जो स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा अप्रूव्ड लेबोरेटरीज होगा वहां पे जाएगा और ये सैंपल वहां पे जो भी उसका काम होगा टेस्ट करा जाएगा। सेंट्रल बोर्ड और स्टेट बोर्ड के द्वारा जो भी लेबोरेटरीज, जो भी लैब रिकॉग्नाइज होगा वहां पे जाएगा। फिर उसके बाद रिपोर्ट आएगा, रिपोर्ट वो पर्सन इंचार्ज, इसको देखो यहाँ पे ये जो पर्सन इंचार्ज है इसको रिपोर्ट भेजा जाएगा। नेक्स्ट है power to entry and inspection. वो जो ऑफिसर होता है उसको क्या बोलते हैं हम लोग, इंस्पेक्टर। <clears throat> चलो अब हम लोग देखते हैं नेक्स्ट पावर क्या चीज का भाई, power of entry and inspection. मतलब स्टेट गवर्नमेंट क्या करेगा, अपने ऑफिसर्स को अपॉइंट कर देगा और उस ऑफिसर्स को इंपावर कर देता है, उस पर्सन को इंपावर कर दिया जाता है, भैया तुम्हारे पास राइट है, राइट है तो किस चीज का राइट है, किसी भी जगह पे इंटर करने का, किसी भी जगह पे इंटर करने का। अब सवाल है किसी जगह पे जो आपको इंटर करने का राइट मिला है, किसी भी जगह पे जाने का जो अधिकार मिला है, किस चीज के लिए मिला है ना। आप ऐसे तो किसी के घर नहीं घुस जाओगे ना भाई, तो आपको कुछ एक, अ, कह सकते हो पर्टिकुलर फंक्शंस परफॉर्म करने के लिए पावर मिला है। अब वो, अ, वो जो टर्म्स एंड कंडीशन हो सकता है वो आपको स्टेट बोर्ड जो होगी वो जो प्रिस्क्राइब करेगी उसके बिहाफ पे, है ना। जैसे कि देखो पावर टू एंट्री इंस्पेक्शन, वो जाके क्या कर सकता है, किसी भी प्लांट को एग्जामिन कर सकता है, उसका रिकॉर्ड देख सकता है, उसका रजिस्टर देख सकता है, उसका डॉक्यूमेंट दे सकता है ना, ये सब चीजें उनको देखना पड़ेगा। नेक्स्ट है power of search and seizure. नाम से क्लियर है, सेक्शन 23 जो है वाटर एक्ट का, ये क्या पावर देता है कि जाओ भाई तुम सर्च करो और सीज करो। सिंपल सी बात कहता है, नाम से क्लियर हो, ये, ये जो टाइटल इससे क्लियर हो रहा है, भाई आपको पावर दिया जा रहा है किसी चीज का, सर्च करो और सीज करो। तो बेसिकली क्या करती है स्टेट बोर्ड, अपने ऑथराइज ऑफिसर को ये पावर दे देती है कि भैया तुम किसी भी प्रीमिसेस में जाओ, वहां पे सर्च करो, ठीक है, सर्च करो, जैसे कि प्रीमिसेस मतलब प्लांट पे जाओ, आ, कोई यदि फैक्ट्रीज है तो वहां पे जाओ और सर्च करो, ठीक है, सर्च करो। डिस्टर्ब कर रहा है वो, आ गया है ना लिजर्ड। एक, एक सेकेंड, चलो, तो सेक्शन 23 ये पावर देता है ना कि भैया किसी भी प्रीमिसेस, किसी भी प्लांट, किसी भी फैक्ट्री में जाओ आप और आप वहाँ पे सर्च करो, और यदि आपको ऐसा कुछ लगता है कि ये ऑफेंस है इस एक्ट के अंदर, वाटर एक्ट के अंदर ये ऑफेंस है, अपराध है, तो आप उसको क्या कर सकते हो, सीज कर सकते हो, है ना। तो ही can seize any plant, document, register etc, है ना, और इसको सेम को प्रोड्यूस करा जा सकता है as the same as the evidence in the court of law. Next power देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट पावर क्या है? Emergency, emergency, emergency. Next power इसको सेक्शन 32 देता है, emergency measure in case of pollution of stream और वेल। ठीक है, स्ट्रीम फिर से मैं बात नहीं करूँगा। यदि, अ, इमरजेंसी सिचुएशन, कभी-कभी क्या लगता है स्टेट बोर्ड्स को, स्टेट बोर्ड को लगता है कि भाई ये जो स्ट्रीम है या फिर ये जो वेल है ना, इसमें बहुत ज़्यादा कुछ ऐसा, अ, क्या पॉइजनस सब्सटेंस मिल चुका है जो कि कोई बड़ा सा इससे घटना घट सकती है। ऐसा कुछ इंफॉर्मेशन मिलता है स्टेट बोर्ड को कि देखो मान लो ये, ये एक, अ, आप कह लो कि ये एक स्ट्रीम है, क्या ये एक, ये एक स्ट्रीम है, इसके बारे में स्टेट पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड को इंफॉर्मेशन मिलती है कि इसमें बहुत ज़्यादा, अ, पॉइजनस सब्सटेंस मिल चुका है। तो क्या होगा कि जैसे ये इंफॉर्मेशन मिले तो इमरजेंसी सिचुएशन है ना भाई, इसमें एक बहुत पॉइजनस सब्सटेंस मिल चुका है, ये तो बहुत इमरजेंसी सिचुएशन है। इस केस में जो स्टेट बोर्ड होगा ना वो क्या करेगा, तो ऑब्वियसली बात है सर, इस केस में इमीडिएट एक्शन लेना पड़ेगा ना, कि ताकि कोई एक्सीडेंट ना हो जाए, है ना, कोई एक्सीडेंट ना हो जाए, इसके लिए क्या करना पड़ेगा भाई, टेक इमीडिएट एक्शन, है ना, फॉर द फॉलोइंग पर्पस। किस चीज के लिए, इसमें जो भी मटेरियल मिला हुआ, जो भी मैटर मिला हुआ उसको रिमूव और डिस्पोज करने के लिए। दूसरा, पोल्यूशन और भी ज्यादा ना फैले इसके लिए। तीसरा, टू इशू ऑर्डर, या इस तरह का इशू ऑर्डर करा जा सकता है कंसर्न पर्सन के द्वारा कि इसमें जो भी सब्सटेंस मिल, जिस भी सब्सटेंस की वजह से ये स्ट्रीम इतना ज़्यादा पॉइजनस हो गया, उसका डिस्चार्ज को प्रोहिबिटेड कर दिया जाएगा, है ना। I hope ये आपको क्लियर हो गया होगा। अब मान लो सिंपल सी बात है, कोई स्ट्रीम में बहुत ज्यादा पॉइजनस सब्सटेंस आ गया और स्टेट बोर्ड को, बोर्ड को पता चल गया, तो उस केस में क्या करेगा स्टेट बोर्ड, इमीडिएट एक्शन लेगा। इमीडिएट एक्शन में क्या ले सकता है कि देखो उसमें जो भी पॉइजनस सब्सटेंस मिला उसको निकाला जा सकता है ताकि पॉल्यूशन और भी ज्यादा ना फैले, है ना। और कुछ करा जा सकता है, ऑर्डर इशू कर दिया जाए कि भाई जिस, जिस फैक्ट्री से उसमें वो केमिकल आ रहा है ना, उस फैक्ट्री को ही बंद कर दो, है ना।
चलो नेक्स्ट देखते हैं हम लोग function, function of the board, state board का अब हम लोग लास्ट में फंक्शंस देखने वाले हैं। चलो चलो भैया फंक्शंस देखते हैं। वही चीज है, देखो कॉम्प्रिहेंसिव प्रोग्राम फॉर किस चीज के लिए, प्रिवेंटिंग एंड कंट्रोलिंग पोल्यूशन, है ना, पोल्यूशन कौन सा, Water pollution. उसके बाद है ये सेंट्रल गवर्नमेंट के तरह, जैसे वहां पे देखते थे हम लोग C P B, C P C B मतलब central pollution control board advice करती थी सेंट्रल गवर्नमेंट को, तो ये स्टेट कंट्रोल बोर्ड है, स्टेट पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड है, तो ये स्टेट गवर्नमेंट को एडवाइस करेगी। सवाल है किस चीज से related, prevention and controlling of water pollution. Next है ये क्या करेगी, सेंट्रल बोर्ड के साथ कोलेबरेट करेगी। किसके साथ कोलेबरेट करेगी, सेंट्रल बोर्ड के साथ। जैसे आपको याद करो मैंने बताया था सेंट्रल बोर्ड में कि सेंट्रल बोर्ड जो होता है वो पर्सन को ट्रेन करता है, ट्रेनिंग देने का काम करता है, तो कोलेबरेशन करती है। जैसे मान लो बिहार, बिहार का कोई स्टेट बोर्ड है, तो वो क्या करेगी, सेंट्रल बोर्ड के साथ कोलेबरेशन करेगी, भैया हमारे पर्सन को भी आप ट्रेन कर दो, है ना। नेक्स्ट ये क्या करेगा भाई, इन्फ्लुएंट बेसिकली स्टैंडर्ड ये सेटअप कर सकता है, स्टैंडर्ड ले डाउन कर सकता है उसको, या कोई स्टैंडर्ड यदि है ऑलरेडी से तो उसको मॉडिफाई कर सकता है। दो चीज ध्यान रखना, ले डाउन और मॉडिफाई दोनों कर सकता है स्टैंडर्ड को। अब सवाल है किस चीज का स्टैंडर्ड भाई, तो ट्रेड इफ्लुएंट और सीवेज, जो पानी में सीवेज छोड़ा जाएगा और जो ट्रेड छोड़ा जाएगा, ट्रेड रिलीज जो होगा उसका क्या स्टैंडर्ड होगा, उसको ले डाउन और उसको मॉडिफाई करने का फंक्शन किसके पास है भाई, ये है हमारा स्टेट बोर्ड के पास। और ये पावर कहां से मिलता है, सेक्शन 17 से। और देखो यहाँ पे स्टेट बोर्ड के पास अथॉरिटी किस चीज का भाई सेटअप कर सकता है, क्या, लेबोरेटरीज, है ना। और लेबोरेटरीज का क्या फंक्शन होता है आपको पता है, वो सैंपल को कलेक्ट करेगा, है ना। अब हम लोग पढ़ने वाले हैं ज्वाइंट बोर्ड। देखो नाम से क्लियर है, ज्वाइंट बोर्ड है ना, नाम से क्लियर है, तो एक से ज्यादा बोर्ड होगा, है ना, नाम से क्लियर है ज्वाइंट बोर्ड, मतलब यहाँ पे गवर्नमेंट कितना होगा, एक से ज्यादा गवर्नमेंट होगा, सिंपल सी बात है। तो यदि एक होता तो ज्वाइंट फिर नाम क्यों होता है ना, ज्वाइंट। अब ज्वाइंट जो है इसके दो, मान लो दो स्टेट है ए और बी, है ना, दो गवर्नमेंट के बीच में, दो गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट, ठीक है, दो स्टेट के बीच में मान लो कोई बोर्ड बनना है, तो ये बोर्ड कैसे बनेगा, तो ये एग्रीमेंट से बनेगा। कैसे बनेगा भाई, तो ये एग्रीमेंट से बनेगा। देखो यहां पे बनेगा ज्वाइंट बोर्ड, ठीक है भाई, यहाँ पे बनेगा ज्वाइंट बोर्ड। अब ये जो ज्वाइंट बोर्ड है ना, ये एक स्पेसिफिक टाइम पीरियड के लिए बनेगा। मान लो कि ये स्पेसिफिक टाइम पीरियड में ये हो सकता है, लिख ही देता हूं मैं, ये स्पेसिफिक पीरियड जैसे मान लो कि ये थ्री इयर्स के लिए बना, ठीक है, ये स्पेसिफिक पीरियड एक थ्री ईयर के लिए बना। अच्छा मान लो तीन साल बाद क्या इसको रिन्यू करा जा सकता है? तो बिल्कुल इसको रिन्यू करा जा सकता है। देखो ज्वाइंट बोर्ड किस चीज के लिए बनता है भाई? एक स्पेसिफिक पीरियड के लिए बनता है, which can be further renew. अभी जस्ट मैंने आपको बताया ना कि ये क्या हो सकता है भाई, बाद में चाहो तो आप इसको देखो, एक स्पेसिफिक पीरियड था, बाद में ये रिन्यू भी हो सकता है। और ये कॉन्स्टिट्यूट कैसे हो रहा है, ये बन कैसे रहा था? एग्रीमेंट से। ये कॉन्स्टिट्यूट कैसे हो रहा था भाई? ये एग्रीमेंट से बन रहा था। अच्छा, कॉन्स्टिट्यूट किसके किसके बीच में हो रहा था? स्टेट के बीच में। किसके बीच में कॉन्स्टिट्यूट हो रहा था भाई? स्टेट के बीच में, ठीक है। अब देखो ये जो एग्रीमेंट होगा, यहां से ध्यान देना, अभी देख लो हम लोग क्या बना रहे हैं भाई, ज्वाइंट बोर्ड। क्या बना रहे हैं हम लोग? Joint board. Joint board कैसे हो सकता है? By the agreement. अच्छा, एग्रीमेंट किसके किसके बीच में होगा? एग्रीमेंट में बी इंटर्ड इनटू, देखो, by two or more government, by two or more government, मतलब गवर्नमेंट बोल दिए तो समझ लो स्टेट ही है वो। By central government, by central government in respect of one or more union territories and one or more government of state और टू the union territory. कभी कभी क्या हो सकता है ना, यूनियन टेरिटरी एंड स्टेट के बीच में हो सकता है। मान लो ये पौंडीचेरी है और ये तमिलनाडु है, तो इसके बीच में भी हो सकता है, ठीक है, क्योंकि Pondicherry union state and Tamil Nadu full fledge state, ठीक है। I hope आपको ज्वाइंट बोर्ड समझ में आया होगा। तो ज्वाइंट बोर्ड का जो एक बार फिर से मैं बता दूं, ये ज्वाइंट बोर्ड का जो प्रोविजन है किस सेक्शन में है, तो सेक्शन थर्टीन में। सेक्शन थर्टीन में कॉन्स्टिट्यूशन है किसका भाई, ज्वाइंट बोर्ड का। तो ज्वाइंट बोर्ड कैसे बनेगा, यहां से एग्जामिनेशन में क्वेश्चंस कम आता है, ठीक है, आप इसको ध्यान में रखिए। ज्वाइंट बोर्ड बनेगा कैसे, मोर देन वन या कह सकते हो टू और मोर, है ना, जनरली टू तो चाहिए, टू से कम में तो होगा ही नहीं कम, है ना। टू और मोर गवर्नमेंट यदि मिलके फॉर्म करना चाहे तो वो ज्वाइंट बोर्ड फॉर्म कर सकता है। और ज्वाइंट बोर्ड जो फॉर्मेशन होगा ये स्पेसिफिक, स्पेसिफिक टाइम पीरियड के लिए होगा, बाद में वो रिन्यू हो सकता है। I hope यहां तक आपको समझ में आया होगा। अब हम नेक्स्ट पढ़ने वाले हैं कंपोजिशन ऑफ ज्वाइंट बोर्ड। देखो ये जो ज्वाइंट बोर्ड बनेगा ना भाई, इसका कंपोजिशन क्या होगा, तो सबसे पहला एक फुल टाइम क्या होगा, चेयरमैन।
और इस चेयरमैन को नॉमिनेट कौन करेगा? सेंट्रल गवर्नमेंट। इसको नॉमिनेट करेगा सेंट्रल गवर्नमेंट। अच्छा, चेयरमैन ऑब्वियसली बात किसको बनाया जाए? जिसके पास नॉलेज होगा, जिसके पास प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस होगा, जिसके पास नॉलेज और ये प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस क्या चीज से रिलेटेड? इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन से रिलेटेड ऑब्वियसली है। उसके बाद दो ऑफिशियल्स, दो ऑफिशियल्स कहाँ से आएंगे? पार्टिसिपेटिंग स्टेट्स। जो मान लो कि ये दो स्टेट्स थे ना आपस में कर रहे थे, दोनों जगह से कितना ऑफिशियल्स आएगा भाई? दो ऑफिशियल फ्रॉम ईच है ना, मतलब यहां से भी दो और यहां से भी दो, ठीक है भाई। ये दोनों, जैसे ये दो पर्सन इस स्टेट्स को रिप्रेजेंट करेगा, ये, ये, ये दो पर्सन इस स्टेट्स को, मतलब ये दो ऑफिशियल्स इस स्टेट्स को, दो ऑफिशियल इस स्टेट्स को। नेक्स्ट है एक पर, वन पर्सन नॉमिनेटेड होगा by each of the participating state government, है ना, जो कि किसको रिप्रेजेंट करेगा? लोकल अथॉरिटी। मतलब यहां से इस स्टेट से भी एक लोकल अथॉरिटी से आएगा मेंबर और यहां से भी एक लोकल अथॉरिटी से आएगा ऑफिशियल्स कह लो, पर्सन कह लो, मेंबर कह लो। I hope यहां तक कोई दिक्कत नहीं हो। और एक पर्सन आएगा फिशरी, है ना, एग्रीकल्चर, इस डिपार्टमेंट से, दोनों से। उसके बाद नेक्स्ट दो पर्सन अपॉइंट करा जाएगा सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा to represent the companies और कॉर्पोरेशन ओन और control manage by the state government. मतलब एक पर्सन यहां से और एक पर्सन, सॉरी, दो पर्सन यहां से, दो पर्सन यहां से, दो पर्सन यहां से, दो पर्सन यहां से। इसको कौन अपॉइंट करेगा? इसको सेंट्रल गवर्नमेंट। और सेंट्रल गवर्नमेंट जिसको अपॉइंट करेगा तो कहां से? दो इस राज्य सरकार के कोई कह सकते हो आप, अ, सरकारी कंपनी से और यहाँ के दो सरकारी कंपनी से। और एक होगा फुल फ्लेज सेक्रेटरी, एक होगा full fledge one time full time member secretary. और इसको अपॉइंट कौन करेगा भाई? Central government. अच्छा, किसी को भी बना दिया जाएगा सेक्रेटरी? नहीं, जिसके पास क्वालिफिकेशन हो, जिसके पास नॉलेज हो, एक्सपीरियंस हो, किस चीज का, साइंटिफिक इंजीनियरिंग नॉलेज मैनेजमेंट का, किसका, पोल्यूशन कंट्रोल से रिलेटेड। ये बहुत आसान है, सिंपल है। अब सवाल इसका फंक्शंस है ना, ज्वाइंट बोर्ड का पावर एंड फंक्शंस वही होगा जो एक power and functions state board का होता है। मतलब इसका पावर एंड फंक्शंस सिमिलर होता है किससे भाई? स्टेट बोर्ड से। I hope अब आपको ये तीनों बोर्ड में कोई, अ, कंफ्यूजन नहीं होगा, है ना। हम लोग स्टेट बोर्ड, सेंट्रल बोर्ड और पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड में कौन सा एक पढ़ लिए? ज्वाइंट बोर्ड। तो ये तीन बोर्ड अपना हो चुका है क्लियर।
अब हम लोग पढ़ने वाले हैं प्रिवेंशन ऑफ water pollution, है ना। Water pollution को कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं, इसके लिए क्या-क्या प्रोविजन है ये पढ़ेंगे, और क्या-क्या मेजर्स हम लोग उठाएँगे, क्या-क्या इस Act के द्वारा, इस Act के द्वारा क्या-क्या मेजर उठाया गया है water pollution को कंट्रोल करने के लिए, है ना, water pollution को प्रिवेंट करने के लिए, ये हम लोग पढ़ेंगे। सबसे पहले आपको सेक्शन 24 बताएगा। सेक्शन 24 ये बताएगा, आ, यहाँ पे देखो प्रोविजन ऑन यूज, है ना, किस चीज का यूज भाई, स्ट्रीम और वेल का आप नहीं कर सकते हो डिस्पोजल के लिए। देखो कोई भी पोल्यूटिंग मैटर्स जो होता है, पोल्यूटिंग मैटर्स जो कि हमारे वाटर को पोल्यूट कर सकता है, ऐसा मटेरियल को आप डिस्पोज नहीं कर सकते हो किसमें, स्ट्रीम और वेल्स में। सेक्शन 24 इसी की बात करता है। अब इसमें एक्सेप्शन क्या है, कंस्ट्रक्शन ऑफ ब्रिज और डैम। एक बात बताओ, मान लो ये कोई, अ, मान लो ये रिवर है, यहाँ पे यदि हम लोग डैम बनाएँगे, यदि यहाँ पे डैम बनाएँगे तो इससे क्या होगा, डैम तो, डैम क्या हो जाएगा भाई, पोल्यूट हो जाएगा, पोल्यूट हो जाएगा। डैम यदि पोल्यूट हो जाएगा तो इस पे तो 24 लगना चाहिए, है ना, 24 सेक्शन लगना चाहिए। ये तो बात करता है प्रोविजन का, लेकिन इस केस में ये डैम क्या है भाई, ये जो डैम देख रहे हो आप, ये एक्सेप्शन का काम करता है। सेम इसी तरह से आप पुटिंग स्लो, यहाँ पे सैंड हम लोग निकालते हैं वो है, हम लोग कुछ रिक्लेमेशन के लिए क्या करते हैं, कभी-कभी मटेरियल डिपॉजिट करते हैं वो, फिर कभी-कभी स्टेट बोर्ड का कंसेंट होता है वो, तो ये कुछ एक्सेप्शन है, इस पे ये सेक्शन 24 लागू नहीं होगा। जैसे मान लो कोई डैम बना रहा है तो आप बोलोगे कि नहीं आपको स्ट्रीम का यूज़ नहीं करना है, तो वहाँ पे ये चीज़ लागू नहीं होगा, वो एक्सेप्शन है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं 25। बहुत फास्ट मैं पढ़ा रहा हूँ, इतना फास्ट मैं नहीं पढ़ाता क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम हो चुका है ऑलरेडी, है ना। चलो ठीक है, हम लोग देखते हैं 25। इसमें क्या है, आप स्टेट के, है ना, स्टेट बोर्ड के बिना कंसेंट के आप ये सब चीज़ नहीं कर सकते हो। जैसे 1 2 3, यहाँ मैं बताऊंगा क्या क्या बिना आप कंसेंट के नहीं कर सकते। एक तो सबसे पहले कोई भी इंडस्ट्रीज आप ना ही उसको ऑपरेट कर सकते हो, ना ही प्रोसेस कर सकते हो। बेसिकली आप इंडस्ट्रीज नहीं लगा सकते हो जो कि कहीं ना कहीं डिस्चार्ज करेगा सीवेज और ट्रेड इफ्लुएंट, है ना। आप सीवेज जिसको नहीं पता है स्टार्टिंग को देखो एक बार फिर से, ट्रेड इफ्लुएंट जिसको नहीं पता एक बार स्टार्टिंग को देखो तो आपको समझ में आएगा। खैर, तो आप ऐसे ऐसे इंडस्ट्रीज यदि लगाना चाहते हो जो कि सीवेज और ट्रेड इफ्लुएंट, अरे अरे अरे, आप ऐसा इंडस्ट्रीज स्टैब्लिश करना चाहते हो जो क्या करेगा, ट्रेड इफ्लुएंट और सीवेज को डिस्चार्ज करेगा, तो उसके लिए आपको क्या लेना पड़ेगा भाई, कंसेंट लेना पड़ेगा।
अब देखो आपको कोई न्यू, अ, देखो यहाँ पे bring into use of a new और अल्टर्ड आउटलेट। आउटलेट जिसको नहीं पता, स्टार्टिंग का वीडियो देखो। कोई मान लो आपको चैनल लेना है, कोई आउटलेट को यूज करना है या फिर न्यू बनाना है, तो उसके लिए भी आपको परमिशन लेना पड़ेगा किससे, स्टेट बोर्ड से। नेक्स्ट है, आप यदि कोई नया डिस्चार्ज करना चाहते हो सीवेज को, तो उसके लिए भी आपको परमिशन लेना पड़ेगा, कंसेंट लेना पड़ेगा स्टेट बोर्ड से। अब देखो एक केस आया MC Mehta versus Union of India, इसको पॉपुलरली हम लोग बोलते हैं गंगा वाटर पोल्यूशन केस। इस केस में क्या हुआ, सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला, देखो इसमें सुप्रीम कोर्ट ये बोला कि यदि आप किसी भी तरह का फैक्ट्रीज लगाते हो, है ना, फैक्ट्रीज लगाते हो, तो आपको ये चीज़ पे ध्यान रखना पड़ेगा कि आपके फैक्ट्री से जो वेस्ट मटेरियल निकलता है वो कितना ज़्यादा पोल्यूट कर रहा है, मतलब स्ट्रीम को, है ना, ये चीज़ को आपको ध्यान रखना पड़ेगा। देखो अब इस केस में पॉपुलरली क्या बोला गया ये सुनो, held that unless adequate, basically ये बोला गया कि जब तक हम लोग एक प्रॉपर प्रोविजन नहीं बना लेते हैं किसी से रिलेटेड, ट्रीटमेंट से रिलेटेड, किसका ट्रीटमेंट, ट्रेड इफ्लुएंट्स और सीवेज से रिलेटेड, ठीक है, जो कि फैक्ट्री से निकलता है, जब तक प्रॉपर एक प्रोविजन हम लोग नहीं बना लेते हैं तब तक नया एप्लीकेशन, नया फैक्ट्री लगाने का नया एप्लीकेशन नहीं एक्सेप्ट करा जाएगा, उसको क्या करा जाएगा भाई, रिफ्यूज करा जाएगा। और यदि कोई वाटर पोल्यूशन के लिए रिस्पॉन्सिबल पाया जाएगा कोई इंडस्ट्रीज, तो उसके अगेंस्ट क्या लेना है भाई, एक्शन लेना चाहिए। ऐसा कौन बोला, MC Mehta versus Union of India में सुप्रीम कोर्ट। चलो नेक्स्ट हम लोग देखेंगे existing industries should also apply for consent. जो इंडस्ट्रीज, जो इंडस्ट्रीज देखो, जो इंडस्ट्रीज एग्जिस्टिंग में है उसको भी क्या करना है भाई, उसको भी अप्लाई करना है कंसेंट के लिए। यदि कोई इंडस्ट्री एग्जिस्टिंग में है वो ट्रेड इन्फ्लुएंट डिस्चार्ज कर रहा है, कोई इंडस्ट्रीज यदि है और वो ट्रेड इन्फ्लुएंट डिस्चार्ज कर रहा है, तो उस केस में उसको भी स्टेट बोर्ड से परमिशन लेना पड़ेगा। नेक्स्ट है सेक्शन 27। सेक्शन 27 में देखो, इसमें है sample of effluent by state board. State board क्या करेगा भाई, state board shall grant it consent for establishment of any industries, disposal system, process, operation etc with condition that board shall able to take sample of the effluent. Basically central, sorry, state board जो होता है कंसेंट जब किसी को भी देता है किस चीज़ के लिए, एस्टैब्लिशमेंट के लिए, तो कि-, मान लो कि किसी को भी इंडस्ट्री एस्टैब्लिशमेंट के लिए कंसेंट देगा स्टेट बोर्ड, तो वहाँ पे कंडीशन क्या लगाता है कि स्टेट बोर्ड जब भी चाहे आपसे सैंपल ले सकती है, आपके फैक्ट्री से जो भी वेस्ट मटेरियल निकलता है, जो भी इफ्लुएंट निकलता है, उसका सैंपल ले सकती है। Section 31, furnishing information about the accident to the state board. यदि मान लो किसी भी प्लेस पे, किसी भी इंडस्ट्रीज में क्या होता है, कभी-कभी देखना बहुत पॉइजनस, अ, पॉइजनस और बोल सकते हो पॉल्यूटिंग मटेरियल का क्या हो जाता है, डिस्चार्ज हो जाता है एक्सीडेंट की वजह से, कभी-कभी हो जाता है। कोई मान लो फैक्ट्री में एक्सीडेंट हो गया जिसकी वजह से poisonous substance, noxious substance, polluting material का क्या हो जाता है, डिस्चार्ज हो जाता है। तो उस केस में, उस केस में देखो, the person responsible for the discharge और emission and the person in charge of the place at which such discharge और emission occur is required to following take steps. क्या-क्या स्टेप्स लेना पड़ेगा जो पर्सन, अ, रिस्पॉन्सिबल है जहां पे ये चीज डिस्चार्ज हुआ है। देखो सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, प्रिवेंट और रिड्यूस करना पड़ेगा वाटर पोल्यूशन को, है ना। उसके बाद है intimate immediately the effect of such discharge emission to the state board. आपको क्या करना पड़ेगा, इमीडिएटली स्टेट बोर्ड को उस डिस्चार्ज से रिलेटेड चीज़ें आपको बतानी पड़ेगी, इंफॉर्मेशन आपको फर्निश करना पड़ेगा उस एक्सीडेंट के बारे में। किसको, मान लो कि आपके, आपके फैक्ट्री से, आपके फैक्ट्री से कोई ऐसा मटेरियल निकला जो कि बहुत ज़्यादा, आप जब फैक्ट्री में मान लो कोई एक्सीडेंट हुआ जिसकी वजह से मटेरियल निकला और बहुत ज़्यादा पोल्यूट हो गया, तो उस केस में इस, इस जगह का जो पर्सन इन चार्ज है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ये है कि सबसे पहले तो आपको वो स्टेप लेना है जिससे वाटर पोल्यूशन कम हो सके, पहला। दूसरा आपको क्या स्टेप लेना है, आपको स्टेट बोर्ड को इमीडिएटली बताना है कि ये, ये पॉइजनस सब्सटेंस का डिस्चार्ज हो गया, ताकि ये लोग आके कंट्रोल करें, है ना। चलो नेक्स्ट, अब जो इन्फॉर्मेशन मिलेगा, मान लो स्टेट बोर्ड को इन्फॉर्मेशन मिलेगा अच्छा पॉइजनस सब्सटेंस का लीक हो चुका है, तो उस केस में वो मेजर उठाएगी और प्रिवेंट करेगी, है ना। चलो कुछ हम लोग पनिशमेंट देख लेते हैं, पेनल्टी, पेन, पेनल्टी, पेनल्टी कुछ देख लेते हैं हम लोग। यदि कोई पर्सन, देखो सेक्शन यहाँ पे देखो सेक्शन 20 सब सेक्शन 2 और 3 के अंडर यदि कोई ऑर्डर दिया है बोर्ड, है ना, if any person fail to comply with the order of the board under the subsection 2 3 of subsection 2 and 3 of the section 20, then in that case on the conviction he is punishable for the basically यदि आपको बोर्ड कोई ऑर्डर दिया है, आप उसको कंप्लाई करने से फेल करके, बेसिकली आप लोग कंप्लाई नहीं कर रहे हो, तो उस केस में आपको 3 महीने तक का जेल हो सकता है और फाइन लग सकता है या फिर दोनों हो सकता है। यदि आप बोर्ड का ऑर्डर को कंप्लाई नहीं करते हो, है ना, बोर्ड का ऑर्डर को यदि कंप्लाई नहीं करते हो under the clause E subsection 1 of section 32, basically 32 subsection 1 clause E के अंदर यदि आप कंप्लाई नहीं करते हो तो आपको पनिशमेंट 6 मंथ से लेके 6 साल तक हो सकता है, प्लस आपको फाइन भी हो सकता है। अब देखो कुछ पेनल्टी आपको 42 में भी मिलेगा, सेक्शन 42 में। यदि आप इस तरह का कोई हरकत करते हो, इस तरह का कोई एक्ट करते हो, तो यदि आप कोई पर्सन यदि रिमूव करता है, डिस्ट्रॉय करता है, पुल डाउन करता है किसी भी नोटिस को जो कि स्टेट के द्वारा लगाया गया है, स्टेट बोर्ड के द्वारा कोई नोटिस लगाया गया है, उसको हटाता है कोई पर्सन, तो ऐसा करना पनिशेबल ऑफेंस है। इसके लिए आपको 3 महीने तक का सजा और 10,000 रुपये तक का फाइन हो सकता है। उसके बाद है <clears throat> आप यदि बोर्ड को काम करने नहीं दे रहे हो तो उस केस में भी हो सकता है। अब यहाँ पे देखो, यदि information, if a person fail to produce any information as required by the member of the board to perform his duties, वही चीज़ है, बोर्ड के मेंबर को अपने ड्यूटी परफॉर्म करने में यदि कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए, आप वो इन्फॉर्मेशन नहीं दे रहे हो, आप फेल कर रहे हो उस इन्फॉर्मेशन को प्रोड्यूस करने में, तो उस केस में भी आपको सजा हो सकती है 3 मंथ तक का। और आपको पता है कि आप जो इन्फॉर्मेशन दे रहे हो वो फॉल्स है, तो उस केस में भी आपको 3 मंथ तक का सजा हो सकता है। अब हम लोग लास्ट करेंगे कंक्लूजन। आपको देखो सारे लोगों को पता है वाटर पोल्यूशन एक बहुत बड़ा इशू है इंडिया में, और इसको कंट्रोल करना, इसको प्रिवेंट करना उससे भी एक बड़ा इशू है, है ना। अभी तक तो हम लोग एक अच्छे तरह से अवेयरनेस भी नहीं क्रिएट कर पाए हैं पीपल्स के बीच में regarding the conserving the water bodies. हम लोग को इस चीज़ से रिलेटेड कि वाटर बॉडीज़ को हमें कंजर्व करना चाहिए, हमारे पास जो भी स्ट्रीम्स है उसको बचा के रखना चाहिए, है ना। और ये जो एक्ट है, ये एक्ट वेरियस एजेंसी प्रोवाइड करता है, जिसका क्या काम होता है, प्रिवेंट और कंट्रोल करना water pollution को। और ये एक्ट बहुत सारा प्रोसीजर भी ले डाउन करता है, कंप्लेंट कर सकते हो आप, है ना। हर एक बोर्ड को पावर एंड फंक्शंस कुछ देता है ये एक्ट।
However, moreover need to be done and the act should be, देखो बेसिकली वही चीज़ करा जा रहा है, बोला जा रहा है कि हम लोगों को क्या करना चाहिए, हमारा जो ये एक्ट एंड Water Act इसको और भी ज़्यादा कॉम्प्रिहेंसिव बनाना चाहिए। इससे क्या होगा, ज़्यादा से ज़्यादा पार्टिसिपेशन होना चाहिए, हो, हो पाएगा। पनिशमेंट जो है उसको हम लोग को क्या करना चाहिए, और भी स्ट्रिक्ट करना चाहिए, है ना। देखो आपको <clears throat> यदि समझ में आ रहा है तो प्लीज़ आप चैनल को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो। और भी इस Environmental Law का आपको वीडियोस चाहिए तो Environmental Law का आप प्लेलिस्ट विजिट करो, आपको वीडियोस मिल जाएगा। आप बहुत लंबा हो गया वीडियो, यदि आपको पसंद आ रहा तो आप प्लीज़ कमेंट करो, और आपको मुझसे कनेक्ट करना है तो यहाँ पे आप मुझे कनेक्ट कर सकते हो, और WhatsApp पे भी आप मुझसे कुछ पूछ सकते हो। नोट्स चाहिए, Lawyer Prashant को विजिट करो, आपको नोट्स मिल जाएगा। Thank you so much for watching this video.